हेलो एवरीवन, मैं आपकी हिंदी अध्यापिका जुड़ चुकी हूँ आपके साथ फिर से Magnet Brains पे, जहां आपको मिलता है high quality education free of cost, वो भी किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्थ तक इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स के लिए एंड सिक्स से लेकर के ट्वेल्थ तक हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए। हम आपके लिए CBSE बोर्ड के साथ साथ UP board, MP board, Rajasthan board, Delhi board and Bihar board के पूरे सिलेबस को बहुत ही सिस्टमैटिक तरीके से लेकर आए हैं आपके लिए। तो अगर पढ़ाई से रिलेटेड कोई भी टेंशन हो तो भैया बिल्कुल भी टेंशन मत करना, डोंट फिकर because we are here और हर तरह से हम लोग आपके साथ हैं। और अगर आपको किसी भी प्रकार की E-book या फिर E-Notes चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, एक बार ओपन कर लें एंड गो थ्रू कर लें। तो भाई जहां हम लोगों की क्लास 6 के हिंदी मल्हार की गाड़ी चल रही थी, न्यू ncert book वो थी, और अभी जो हमारा लास्ट वीडियो गया था वो वीडियो था हमारा Chapter नंबर 4 हार की जीत की पूरी व्याख्या पे, और ये वाला कंप्लीट वीडियो है पूरा का पूरा आपके NCERT solution के ऊपर। तो मुझे जहां तक उम्मीद है कि आपको जो है हार की जीत पूरा पाठ समझ में आ गया होगा, उसकी व्याख्या समझ में आई होगी, और सबसे ज़्यादा ज़रूरी है हमारे हिंदी जो हमारा साहित्य है, हिंदी लिटरेचर है, उसके ये प्यारी बात होती है कि हम जो भी पढ़ रहे हैं वो हमें क्या सिखाना चाह रही है, इसको ज़रूर समझें। तो जो हमारा ये पाठ था हार की जीत, वो हमें मानवीय मूल्यों को जो हमारे अंदर हैं उसको उजागर करने पर बहुत ही प्रकाश डाला है। तो इस चीज़ को ज़रूर आप ध्यान रखिएगा, और अगर अभी तक आपने वो नहीं पढ़ा है तो प्लीज़ एक बार उसको वीडियो को जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ओपन कर लें एंड पूरा पार्ट को समझ लें। और समझने के बाद फिर हम लोग धीरे-धीरे क्वेश्चन आंसर्स करते हैं ताकि आपके दिमाग में कोई भी डाउट हो वो सारी चीज़ें क्लियर हो जाए। ठीक है, तो आज हम लोग चलते हैं हमारे आज का जो टॉपिक है NCERT solution पाठ 4 हार की जीत। तो जब आप अपने क्वेश्चन आंसर्स पे आएंगे, प्रश्नोत्तर पे आएंगे, तो जो पहला प्रश्न आपकी बुक पर या फिर कह लीजिए हमारे स्क्रीन पर वो ये रहा। आइए अब हम हार की जीत कहानी को थोड़ा और निकटता से समझ लेते हैं। चलिए, अभी तक नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, क्योंकि हर बार आपको ये बात जरूर बोलेंगे कि और ध्यान देते हैं और निकटता से समझते हैं और अच्छे से पढ़ते हैं। फिर पूछ क्या रहा है, नीचे दिए गए प्रश्नों का सटीक उत्तर कौन सा है, उसके सामने सही का निशान बनाइए। तो जल्दी से यहाँ पे एक प्रश्न है, उसके चार ऑप्शन है, जैसे केबीसी होता है, यहाँ पे एमबी, एमबीक्यू हो रहा है, magnet brain Hindi quiz MBHQ। चलिए जल्दी से देखते हैं।
पहला प्रश्न स्क्रीन के ऊपर ये रहा, सुल्तान के छिन जाने के बाद बाबा भारती पर क्या प्रभाव हुआ? देखिए, सुल्तान के छिन जाने का, सॉरी, सुल्तान के छिन जाने का बाबा भारती पर क्या प्रभाव हुआ? तो जल्दी से बताइए कि सुल्तान के जब छिन गया था तो उस पर बाबा भारती का क्या प्रभाव हुआ? अब देखिए इसके ऑप्शंस क्या क्या है। बाबा भारती के मन से चोरी का डर समाप्त हो गया, बाबा भारती ने गरीबों की सहायता करना बंद कर दी। तो भाई ये तो बिल्कुल भी नहीं था, वो गरीबों की सहायता करते थे और इसीलिए उन्होंने अनुरोध किया था किससे, खड़क सिंह से, कि भाई ये घटना का जिक्र मत करना। तो ये ऑप्शन तो कतई नहीं होगा। फिर क्या है, बाबा भारती ने द्वार बंद करना छोड़ दिया और बाबा भारती असावधान हो गए। तो जल्दी से आपको जो लगता है आपके हिसाब से सही है उसको कमेंट सेक्शन में अपना आंसर जरूर बताइए। और जो इसका सही आंसर है वो है बाबा भारती असावधान हो गए। ठीक है, तो ये आपने देखा इसका जो है प्रश्न क्या था, सुल्तान के छिन जाने का बाबा भारती पर क्या असर हुआ, क्या प्रभाव हुआ? तो क्या था कि बाबा भारती जो असावधान हो गए। अब आपको समझ में आ रहा है ये किस घटना की ओर इशारा कर रहा है, वो असावधान कब हो गए थे? जब उनके, अगर आपको याद हो, जब हमारे खड़क सिंह ने उनको धमकी दी थी उस टाइम पर बाबा पहले तो बहुत जागरूक थे, बहुत ज्यादा अटेंटिव थे कि नहीं मैं अपने घोड़े को बचा लूंगा बचा लूंगा, लेकिन जब काफी टाइम तक उनका घोड़ा चोरी नहीं हुआ तो फिर बाबा भारती असावधान हो गए थे। उनको क्या लगा था कि ये एक स्वप्न है, जैसे एक सपने का भय है, वैसे ही समझ के वो असावधान हो गए थे। ठीक है, आगे दूसरा प्रश्न स्क्रीन के ऊपर ये रहा, बाबा भारती भी मनुष्य ही थे, इस कथन के समर्थन में लेखक ने कौन सा तर्क दिया है? देखिए बाबा, अगर आपने पाठ पढ़ा होगा तो उस पे ये वाक्य था कि बाबा भारती भी मनुष्य ही थे। देखिए यहाँ पे इस वाक्य में सबसे पहली चीज ध्यान रखिएगा, हमारा जो ये लिखा हुआ है ये है बाबा। बाबा मतलब एक ऐसा इंसान जिसको मोह माया से दूर हो, और आपने अगर स्टार्टिंग में पढ़ा है तो उसमें साफ साफ लिखा है कि वो भजन कीर्तन में रहते थे और उससे जो समय बचता था वो कहाँ लगाते थे, अपने घोड़े को देते थे। तो मतलब बाबा भारती जो है एक वो बाबा वाली जो इमेज हमारे दिमाग में है ना, साधु टाइप, उसके बाद कह लीजिए कि भगवान भगवान का पूजन करते थे, कीर्तन करते रहते थे, वो उन सब चीजों में बिजी रहते थे। ठीक है, तो ऐसे लोगों को बोला जाता था ना कि जो कि मोह माया से दूर रहते थे, ठीक है, जो सुख दुख हर में समान भाव से रहते थे। लेकिन यहाँ पे बाबा भारती, यहाँ पे एक लाइन लिखी गई थी, बाबा भारती भी मनुष्य ही थे। मतलब ये सब गुण तो चलो ठीक है, ये सब तो चलो ठीक है, हाँ वो थे, लेकिन अंत में वो थे तो मनुष्य ही। अब इस बात को, ये जो लाइन है, इसके लिए उन्होंने क्या तर्क दिया था?
पहला ऑप्शन क, बाबा भारती ने डाकू को घमंड से घोड़ा दिखाया। भाई ये दिखाया तो था, घोड़ा तो उन्होंने घमंड से दिखाया था, लेकिन क्या ये जो वाक्य है वो इस कथन का तर्क है? दूसरा, बाबा भारती घोड़े की प्रशंसा दूसरे से सुनने के लिए व्याकुल थे। ठीक है। तीसरा, बाबा भारती को घोड़े से अत्यधिक लगाव और मोह था। ये भी बात तो सही थी, बात तो तीनों सही है, लेकिन क्या ये उस तर्क के साथ कौन सी चीजें सबसे ज्यादा वैलिड हो रही हैं ये देखना है। बाबा भारती हर पल घोड़े की रखवाली करते रहते थे, ये भी करते थे, लेकिन वो रखवाली कब करते थे? सबसे ज्यादा रखवाली कब करने लगे? जब उनको धमकी मिल गई। और ये जो कथन था ये तो और पहले का था, ये उस टाइम का प्रसंग है जब बाबा भारती जो है अपना घोड़ा दिखा रहे थे खड़क सिंह को, ठीक है, वहां पे ये जिक्र था। तो अब आप समझिए इसमें से क्या होगा। घोड़े को घमंड से दिखाया, ये दिखाया, लेकिन घमंड से दिखाने से उनके बाबा भारती ही मनुष्य थे ये तर्क नहीं दिया था। इस लाइन के तुरंत बाद में हमारी जो लाइन थी वो ये था, बाबा भारती घोड़े की प्रशंसा दूसरे से सुनने के लिए व्याकुल थे। आखिर में बाबा भारती भी तो मनुष्य ही थे, ऐसा उसमें उसके जो कहने का तात्पर्य था तो वो यही था। तो आइए देखते हैं इसका सही आंसर स्क्रीन पर ग्रीन टिक, यस हम सही थे। चलिए अब अपने मित्रों के साथ चर्चा कीजिए कि आपने ये उत्तर ही क्यों चुना। तो जल्दी से कमेंट सेक्शन में आप ये चर्चा कीजिए कि आपने ये उत्तर क्यों चूज किया है। तो भाई मैंने तो अपना रीजन बताया आपको, अब आप भी अपना बता सकते हैं अगर आपने कोई और चूज किया है तो। मेरा भाई पहले वाले का घ चूज करने का ये रीजन था, बाबा भारती असावधान हो गए। कहानी में बताया गया है कि खड़क सिंह द्वारा सुल्तान के छिन जाने की धमकी के बाद बाबा भारती अपने रातों की नींद खो बैठे थे और घोड़े की सुरक्षा के प्रति अत्यधिक सतर्क हो गए थे। याद है मैंने अभी आपको बताया ये चीजें कि वो क्या हो गए थे कि जब जैसे उनको धमकी मिलती है वो क्या हो गए थे, अत्यधिक सतर्क हो गए। वो रात भर सब कुछ छोड़ करके सिर्फ और सिर्फ घोड़े की रक्षा करते थे। उसके जहां वो अस्तबल था, जहां वो रहते थे, उसके बाहर में खड़े होकर रातों में पहरा देते थे। तो ये वहीं पर बोले सुरक्षा के प्रति अत्यधिक सतर्क हो गए थे। कुछ समय बाद जब खड़क सिंह नहीं आता है तो वे असावधान हो जाते हैं। कुछ समय के बाद क्या होता है, जब जब हमारा खड़क सिंह डाकू नहीं आता है उसको किडनैप करने घोड़े को, फिर बाबा को लगता है कि यार वो हो सकता है हंसी मजाक में ऐसे ही बोल के चला गया होगा, और इस स्थिति को स्वप्न मानने लगते हैं। और ऐसी परिस्थिति को, ये जो सिचुएशन होती है उसको क्या सोचने लगता है कि ये एक सपना होगा। हो सकता है जैसे सपने में कोई चीज आती है डरावनी, हम उसको लेके थोड़े टाइम तक बहुत सजग रहते हैं, लेकिन थोड़े टाइम के बाद क्या होता है, हम उसे भूल जाते हैं। उसी प्रकार बाबा भारती जो है उसकी धमकी को पहले तो बहुत जागरूकता से लिए, लेकिन फिर थोड़े टाइम के बाद वो उसको भूल गए कि चलो वो ऐसे ही होगा, ठीक है। फिर बोलते हैं इसका मतलब है कि उनका ध्यान और सतर्कता कम हो गई। इनका क्या है? उनका ध्यान और सतर्कता कम हो गई। ठीक है, मतलब कि वो असावधान हो गए। इसका इससे क्या तात्पर्य था कि उनका ध्यान और सतर्कता घोड़े के प्रति कम हो गई थी। क्यों हो गई थी भाई? क्योंकि उनको लगा था ये एक स्वप्न के भांति है। अब बढ़ते हैं आगे। खड़क सिंह बहुत टाइम से आया नहीं था तो उनको लगा ऐसा ये कोई बुरा सपना है, इसलिए उन्होंने इस चीज को बिल्कुल छोड़ दिया कि हाँ ठीक है, ऐसे ही होगा। फिर आता है हमारा ख वाला। हमने ख क्यों चूज किया, उसका कारण। ख क्या था? बाबा भारती घोड़े की प्रशंसा दूसरों से सुनने के लिए व्याकुल थे। लेखक ने दिखाया है कि बाबा भारती को अपने वस्तु की प्रशंसा सुनने की अत्यधिक इच्छा थी। अच्छा ये बताइए आपको ये कैसे पता चल रहा है? एक मिनट, आपको ये कैसे पता चलता है कि लेखक को अपनी वस्तु की प्रशंसा सुनने की अत्यधिक इच्छा थी? इसको ऐसे समझिए, मान लीजिए आपने, आपके पास आईफोन है, ठीक है, और आपके फ्रेंड सर्कल में किसी के पास फोन नहीं है। अब कोई आया आपके घर पे, चार पांच लोग आए, आपने उनको दिखाया कि ये देखिए मेरा मेरा आईफोन है, ठीक है, तो आपको लगता है ना कि लोग उसकी तारीफ करें, वाओ यार कितना अच्छा आईफोन है, अच्छा इसमें और क्या क्या फीचर्स है, अच्छा मेरी फोटो लेके दिखाओ, तुम्हारा बैक कवर तो बहुत सुंदर है, अच्छा इसमें तुमने प्राइवेसी वाला टेम्पर्ड लगवाया है। तो इस तरीके के बहुत सारी चीज़ें जब बच्चे सामने से आपसे पूछेंगे ना तो आप उसको और एक्साइटमेंट होकर दिखाओगे, हाँ यार ये देखो इसमें ये ये फीचर है, पता है इसके कैमरे में से तो तुरंत मैं जीआईएफ बना सकता हूँ। उसके बाद बहुत सारे फीचर्स आप खुद उसमें बताओगे कि यार इसमें ये अच्छा है, देखो मैं तो इसमें ऐसे गेम खेलता हूँ, तुरंत इसकी स्पीड बहुत अच्छी है। तो इस तरह से ना आप अपनी चीज़ों को और अच्छा बताओगे, क्यों? ताकि वहां पे जो लोग हैं वो आपकी और तारीफ करें। ठीक उसी प्रकार जो हमारे बाबा भारती थे, जैसे आपको आईफोन का क्रेज है ना, उसी प्रकार बाबा भारती को उनके घोड़े का क्रेज था। अब वो जो अपने घोड़े को थे ना, वो दूसरों को दिखा रहे थे, किसको दिखा रहे थे? खड़क सिंह को दिखा रहे थे। तो जब खड़क सिंह ने कहा कि भाई मैं आज आया हूं आपके सुल्तान से मिलने, मैंने उसकी बहुत ख्याति सुनी हुई है, तो जब खड़क सिंह आता है तो बाबा को लगता है वाह मेरा घोड़ा कितना आगे बढ़ रहा है, सही है बेटा, घोड़ा और आगे बढ़ रहा है, हम और प्रशंसा करते हैं। तो वो उसको और प्रशंसा करके उसके बातें बताने लगे। ऑल्दो वो बाबा थे, उनको मोह माया से वो दूर थे, अपने घर बार रुपया पैसा किसी से उनको मोह नहीं था, लेकिन उनका मोह किससे था? उनके घोड़े से था। ठीक है, तो इसीलिए वो वस्तु की प्रशंसा सुनने की अत्यधिक इच्छा थी। अब वो और इच्छा में थे तो वो इसलिए उन्होंने क्या किया, और उसके बारे में बताया, अरे तुमने अभी तक इसके चलने का तरीका नहीं देखा, चलने का तरीका देखो, ये देखो इसकी इसकी स्किन कितनी अच्छी है, इसके बाल कितने अच्छे हैं, और ये दौड़ता है, क्या ही बताऊं भाई कितना अच्छा दौड़ता है। ऐसे करके बाबा भी अपने घोड़े की और प्रशंसा करने लगे। ठीक है, वे खड़क सिंह से अपने घोड़े की प्रशंसा सुनने के लिए उत्सुक थे, जिससे साबित होता है कि वे एक सामान्य मानव भावना से ग्रस्त थे। ठीक है, एक सामान्य हमारी ह्यूमन टेंडेंसी होती है। यहाँ पे ये जो लिखा है ना, मानव भावना से ग्रसित, मतलब एक ह्यूमन टेंडेंसी है, उससे वो सफर कर रहे थे कि हाँ यार ठीक है, उनके पास जो चीज़ है उसको वो दिखा रहे थे। ऑल्दो उनके पास देखिएगा, उनको खेत खलिहान या फिर ये कह लीजिए कि मेरा रुपया पैसा मकान, किसी से शहर से कोई लगाव नहीं था। ठीक है, वो मोह माया से परे थे, लेकिन उनका पूरा मोह किस पे समेटा हुआ था? उनके घोड़े पे था। ठीक है, अब बढ़ते हैं हम आगे। देखिए, जब कभी भी ऐसा प्रश्न आता है ना कि उसके आपको कारण भी लिखिए, तो बहुत इजीली अब आप ये मत लिखिए कि बाबा भारती घोड़े की प्रशंसा दूसरे से सुनने के लिए व्याकुल थे, हमने ये इसलिए चूज किया या इसलिए हमने इसको लिया क्योंकि, फिर ये लिखिए नहीं, सीधा ऑप्शन लिखिए और कारण लिखिए। क्योंकि इससे क्या होता है ना, जब आप ये लिख दिए हो ना, तो जो टीचर है उसको बहुत अच्छे से पता है कि भाई इसने पॉइंट सही लिखा, कारण भी इसने लिख दिया। क्या होता है, एक चीज हमेशा याद रखिए, जब भी आप पढ़ते हैं, यदि मार्क्स के लिए पढ़ रहे हैं, तो अपना प्रेजेंटेशन इतना अच्छा रखिए कि सामने वाला जो एग्जामिनर है वो जितना कम देर आपकी टेस्ट कॉपी को देगा, आपको उतने ज्यादा मार्क्स मिलेंगे। अब कैसे, देखिए आपने बहुत अच्छे से दिया, उन्होंने मान लो ये प्रश्न आया, उन्होंने देखा ख सही मिला, ये मान लो दो नंबर का प्रश्न है, ठीक। अब मान लीजिए वो एग्जामिनर है, उन्होंने देखा बच्चे ने ख लिखा है, ठीक है, एक मार्क्स तो पूरे हो गए। अब कारण उन्होंने अलग से दिया हुआ, तो ये कारण भी नहीं भी पढ़ेगा, एक बात पे बता रही हूँ, तो आधे नंबर तो कहीं नहीं गए। और फिर उन्होंने मान लीजिए देखा कि घोड़े की प्रशंसा सुनने के लिए उत्सुक थे, ठीक है, मतलब एक नंबर ये, मतलब आपके टोटल दो नंबर कहीं नहीं गए। अब आप इसी दोनों लाइन को मिक्स करके, इसलिए क्योंकि ऐसे जो जोड़ने वाले शब्द होते हैं इसको जोड़ करके आप लिखोगे तो उससे क्या होता है, एग्जामिनर को भी पूरा पढ़ना पड़ेगा, अच्छा हाँ ये लिखा है, अच्छा ये लिखा है। नहीं, एग्जामिनर को जितना अच्छे और आसान तरीके से प्रस्तुत करोगे, भाई एग्जामिनर भी खुश क्योंकि उसको पॉइंट्स मिल गए, आंसर मिल गया, मार्क्स मिल गए, और आप भी खुश क्योंकि आपको मार्क्स मिल गए भाई, और आपका टाइम भी बचता है। और एक चीज याद रखिए, हिंदी इंग्लिश के ऐसे पेपर्स होते हैं, स्पेशली हिंदी, कि उसमें आपका पेपर छूटता है। और क्यों छूटता है? पेपर लेंदी होता है? नहीं, पेपर लेंदी नहीं होता है, बात इतनी सी होती है, हमें हिंदी पढ़ने की हमारे अंदर अभ्यास नहीं होता है, ठीक है, तो हमें इस चीज का विशेष ध्यान देना चाहिए।
अब हम बढ़ते हैं हमारे प्रश्न तीन की तरफ। आपने अभी जो कहानी पढ़ी इसका नाम सुदर्शन ने हार की जीत रखा है। अपने समूह में चर्चा की करके लिखिए कि उन्होंने इस कहानी को यह नाम क्यों दिया होगा। अपने उत्तर का कारण भी लिखिए। तो भाई देखिए, जो हमारे सुदर्शन जी हैं उन्होंने, मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था, ये जो हमारा शीर्षक है ये बहुत कैची है, इसका नाम है हार की जीत। तो भाई या तो कोई इंसान हारेगा या तो कोई जीतेगा, लेकिन हार के भी कोई जीत सकता है, ऐसा उन्होंने साबित भी किया। क्यों? क्योंकि ये जो था हमारा, ये यथार्थवादिता से हमने आपको बताया था आदर्शवादिता की ओर खींच के गई है स्टोरी, ठीक है। तो उन्होंने ये दिया था। अब आप मुझे ये बताइए कि उन्होंने ऐसा क्या सोच करके उन्होंने इसका शीर्षक हार की जीत रखा होगा। जल्दी से सोचिए कि ये आप अपने आप को थोड़ी देर इमेजिन करिए कि आप वो लेखक हैं, सुदर्शन जी हैं, और आप ही ने ये हेडिंग डाली है हार की जीत, और ये स्टोरी आपने लिखी है। अब जरा हमें सोच के बताइए कि आपने ये शीर्षक क्यों दिया होगा, ठीक है। तो जल्दी से आप अपना रीजन लिख लीजिए। और भाई मैंने जब सोचा कि मैं खुद ऐसे सुदर्शन जी बनती हूँ तो मैं क्या रीजन दूंगी, वो ये रीजन है कि इस कहानी का नाम हार की जीत इसलिए रखा गया होगा क्योंकि कहानी में बाबा भारती अपने घोड़े के खोने से एक तरह की हार का अनुभव करते थे। देखिए क्यों रखा गया, हार गए, हार और हार की जीत। हार क्या उनके पूरी स्टोरी में हार कब हुई और किसकी हुई? बाबा भारती की हुई। क्यों हुई? क्योंकि उनका जो घोड़ा था वो खड़क सिंह ने उनसे चुरा लिया था, ठीक है। हार तो वो गए, ठीक, हार गए, यहाँ पे स्टोरी खत्म। ये हमारी यथार्थवादिता चल रही है। जो आज का सिनेरियो है, जो आज की सिचुएशन है, आज की परिस्थिति है, वो ऐसे ही है कि क्राइम्स बहुत बढ़ गए हैं। हमारे आसपास हम देखते हैं कि बहुत तरीके की हमें ऐसे अभद्र चीजें दिखती हैं जो नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो वो वहां पे हार हो गई है, मानवता की हार, ठीक है। वहां पे क्या हार हुई? मानवता की हार। उनकी जो चीज थी वो चोरी हो गई। और जीत कैसे? वही जो हारे थे वो बाद में उनके जो कह लीजिए मानवीय मूल्य हैं, उनकी सोच है, उसकी जीत हुई और वो अंत में वो घोड़ा उनके पास आ गया। वो हार चुके थे लेकिन फिर भी अंत में वो जीत जाते हैं। वहां पे उनकी मानवता की जीत हुई, उनके मानवीय विचारों की जीत हुई थी, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए कंटिन्यू क्या है, लेकिन अंततः उनका आत्मसंयम और उन और उदारता से उनके असली जीत होती है। कैसे? उनके आत्मसंयम और उदारता। आत्मसंयम कैसे? जब खड़क सिंह उनको घोड़ा लेके जा रहा था तब ये नहीं, और लोग होते तो क्या करते, वहां मारपीट करते, मुक्का करते, उनको अभद्र शब्दों का प्रयोग करते, लेकिन नहीं, हमारे जो यहाँ पे बाबा भारती हैं, हमारे जो हीरो हैं, वो इतने अच्छे हैं, वो पोलाइटली बोले ठीक है घोड़ा तुम जीत गए, ठीक मैं वो हार मानता हूँ, ठीक है घोड़ा तुम जीत गए, लेकिन मेरी एक बात सुनते जाना, इस घटना को किसी और को ना बताना, ठीक है। वहां पे उनकी वो उनको जो चीज से सबसे ज्यादा लगाव था वो उसका भी त्याग कर देते हैं, लेकिन उन फिर भी वो एक ही विनती करते हैं कि भाई देखो मानवता को मत मरने दो, ये घटना किसी को मत बताना। तो यहाँ पे उनके आत्मसंयम थे, वो उनके अंदर बहुत ही ज्यादा क्षमता थी कि ठीक है जिस जो चीज उनकी प्राण प्रिय थी वो भी किसी को वो देने को तैयार है, लेकिन मानवता नहीं खत्म होनी चाहिए। और उनकी उदारता, उदारता क्या कि भैया ठीक है आप ले जाओ, ठीक। फिर असली जीत होती है, वे अपने घोड़े को खोने के बावजूद दूसरों की भलाई के लिए अपनी भावनाओं को नियंत्रित करते हैं और समाज के प्रति अपनी जिम्मेदारी निभाते हैं। उनके लिए लाइफ में क्या इंपॉर्टेंट था? खुद से पहले समाज को रखना, उनके समाज की जो हमारी परिस्थिति है वो अच्छी होनी चाहिए, मानवता खत्म नहीं होनी चाहिए, लोगों का एक दूसरे के प्रति विश्वास नहीं खोना चाहिए। फिर उसके लिए उनको अगर अपना घोड़ा भी देना पड़ता, उन्होंने कहा ठीक है तुम ले जाओ। तो एक बार वो हार गए और हारने के बाद क्या हुई, उनकी जीत हुई। क्यों हुई? क्योंकि उनके जो विचार थे वो डाकू खड़क सिंह को, उनके उसके विचारों को परिवर्तित कर देते हैं, है ना। तो ये थी भाई, हमने तो यही सोच के लिखा है कि हार की जीत ये थी। अगर आपके पास इसका कोई और रीजन है तो जरूर उसको हमें बताइए, ताकि क्या होता है ना, आपके विचार अलग हैं, मेरे विचार अलग हैं, लेखक के विचार अलग हैं, कवि के विचार अलग हैं, हर तरह के जितने भी लोग जो भी चीज, कोई भी एक चीज को देखेगा ना, उसके विचार अलग-अलग तरीके से हो सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, थोड़ा सा पढ़ाई से हटके बताती हूँ, ये एक ग्लास है, ठीक है, मेरी ड्राइंग खराब है मैं मान लेती हूँ। चलिए यहाँ पे पानी भरते हैं ब्लू से, ठीक है, यहाँ पे हमने पानी भर दिया। अब इसके तो भाई, अब अगर ये हम किसी को दिखाएंगे तो अब जो इंसान इसको देख रहा है वहां पे उसके अलग-अलग पर्सपेक्टिव हो सकते हैं। पहला पर्सपेक्टिव क्या होगा, जो बहुत कॉमन है, आधा ग्लास खाली है, कोई देख के कहेगा आधा ग्लास भरा है, फिर कोई क्या कहेगा अच्छा स्टील का ग्लास है, फिर कहेगा अच्छा नहीं ये तो शीशे का ग्लास है। फिर अब एक बात समझिए, यहाँ पे अगर कोई आधा ग्लास पानी देख रहा है, कोई साइंस वाला देखेगा तो उसमें एक्सपेरिमेंट का दिमाग चला सकता है, ये आधे ग्लास पानी में मैं कुछ और डाल सकता हूँ, या फिर ये कह सकते हैं ये H T O, H two O है, या फिर बहुत तरह की चीजें। कई लोग ये भी देख सकते हैं कि भाई अगर मान लो कि आधा ग्लास पानी है, हम किसी को दे दें, बहुत सारी चीजें देख सकते हैं, पानी में हम कुछ और मिला के इसको इनो बना दे या फिर इसकी कोल्ड ड्रिंक कुछ और अपना बना सकते हैं, शिकंजी बना सकते हैं। तो ये एक चीज के बहुत सारे पर्सपेक्टिव हो सकते हैं जो जो इसको देख रहा है। हो सकता है आप इसको किसी और वे में देख रहे हो, ठीक है ना। तो इस तरीके से सबके एंगल्स अलग-अलग होते हैं, लेकिन जब हमें पता चलता है तो बहुत सारी हमें नए-नए पर्सपेक्टिव मिलते हैं। अब जैसे ये साइन है, ठीक है, मैं ऐसे की तो आपको क्या लग रहा है, मैं जीत, विक्ट्री साइन भी है। मैं हो सकता है ये भी कह रही हूँ दो मिनट में आ रही हूँ, मैं कुछ नहीं बोली, केवल ये साइन की। तो बहुत सारे हैं, मैं वीट का ऐड कर रही हूँ, बहुत अलग-अलग तरह की चीजें हो सकती हैं भाई। ये दो मिनट, दो मिनट मैगी ब्रेक, या फिर हम कुछ भी बोल सकते हैं। तो इसलिए एक ये सिग्नल का एक चीज के बहुत सारे पर्सपेक्टिव हो सकते हैं। तो ये जो वर्ड है हार की जीत, इसको सोच के आप क्या सोचते हो और क्या ये कहानी, ये जो हमारा शीर्षक है, इस कहानी का दर्पण है कि नहीं, इसको जरूर सोचिए, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं हमारे उसी के मतलब प्रश्न ख की तरफ। वो ये है कि यदि आपको इस कहानी का कोई अन्य नाम देना हो तो क्या नाम देंगे, आप यह नाम क्यों सोचे ये भी बताइए। तो भाई देखिए, इस कहानी का एक तो हो गया हार की जीत, इसके अलावा अगर आपको ये लायबिलिटी मिले कि आप इसका कोई और नाम भी रख सकते हो तो आप क्या नाम रखोगे, सोचो और जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताओ। और अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो उसको लाइक कर दो, और अगर आपके किसी भी फ्रेंड्स को हिंदी में कोई भी डाउट हो तो ये Magnet Brains के वीडियो को आप भेज सकते हो, और कोई भी डाउट हो तो हम आपके साथ हैं, आपके सारे डाउट्स क्लियर करेंगे। तो भाई जल्दी से बताओ, अगर हार की जीत आप नहीं रखोगे तो और क्या नाम रखोगे? बहुत तरह के होते हैं, इस तरह के क्वेश्चन आपको अनसीन पैसेज में मिल जाते हैं, अपठित गद्यांश में, ठीक है। तो जरूर इस तरह के क्वेश्चन आप पढ़ते हो ना, इससे आप अपने एग्जाम के पर्सपेक्टिव से तो प्रिपेयर हो रहे हो, साथ ही आप कहीं ना कहीं इलेवेंथ ट्वेल्थ के लिए भी, टेंथ और ट्वेल्थ जो बोर्ड होता है मेन, उसके लिए भी प्रिपेयर हो रहे हो, ठीक है। तो जल्दी से हमें बताइए कमेंट में कि आपने क्या नाम सोचा है इसका। अब भाई देखिए, मैंने तो एक सिंपल सा इसमें रख दिया है उदारता की विजय। क्यों? क्योंकि इसमें उदार जो हमारे हमारे मतलब मानवीय गुण है उनकी विजय होती है, ठीक। या उदारता कर सकते हैं या फिर मानवता भी कर सकते हैं, मानवता की विजय, ठीक है। अब भाई मैंने इसका कारण क्या दिया, इस नाम से कहानी का मूल भावना व्यक्त होती है कि बाबा भारती की उदारता और त्याग की विजय होती है। वे अपने निजी सुख और प्रेम की कीमत पर दूसरों की भलाई को प्राथमिकता देते हैं, जिससे उनकी अंतर अंतरहीनता, महानता और सच्ची जीत प्रकट होती है। तो भाई मैंने तो इसका ये रीजन दिया है। अब इसके ऊपर आपको देखना है आप इसका क्या शीर्षक दोगे, और जो भी दोगे उसका सिंपल सा रीजन लिखो। देखो मैंने आपको बताया कि एग्जाम में बहुत गोल मत करना, उसको एकदम सिंपल रखना। प्रश्न पूछा, मैंने उत्तर दे दिया। अब देखो दो नंबर का होगा, एक नंबर मिल गया पूरा।
भैया ये तो पानी वाला कलर चल रहा है, थोड़ा लाल कर लेते हैं। यस, अच्छा रेड से चेक करने में मजा आता है ना, टीचर वाली फीलिंग आती है। ओके, यहाँ पे क्या है, एक नंबर मिल गया शीर्षक पे, कारण आपने दे दिया, उन्होंने पढ़ा, ठीक है, एक नंबर यहाँ, दो नंबर पूरे मिल गए। तो इसलिए इसी प्रकार से सीक्वेंस में आप जब आंसर लिखोगे, देखिए किसी को मतलब नहीं है एग्जाम के टाइम पे आपको कितना ज्ञान है, कितना नॉलेज है। अगर आपको बहुत नॉलेज है लेकिन आप एग्जाम में उसको प्रेजेंट नहीं कर पा रहे हो तो कहीं ना कहीं फिर आपको मार्क्स से कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। लेकिन अगर आप ऐसा नहीं चाहते हो तो ज़रूरी ध्यान दो कि जो आप प्रेजेंटेशन कर रहे हो वो बढ़िया हो, ठीक है। भले आप थोड़ी सी चीज़ लिखो पर सॉलिड लिखो कि उस पर मार्क्स ना कटें। भाई एग्जामिनर के पास भी ना मार्किंग स्कीम होती है। मैं आपको बताऊं, जब एग्जामिनर कॉपी चेक करता है तो उसके पास मार्किंग स्कीम होती है, उस पर पॉइंट लिखा रहता है, उसमें ये होगा, ये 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 पॉइंट होने चाहिए। कीवर्ड्स का खेल है पूरा। जहां उस एग्जामिनर को कीवर्ड दिखता है वो चेक करके मार्क्स दे देता है, ठीक है। और जहां वो कीवर्ड नहीं दिखता है तो वो मार्क्स कट हो जाता है। कोई मतलब नहीं है आप दस पेज का आंसर लिख दो, ठीक है, लेकिन जो लिखो सॉलिड लिखो। तो भाई मेरा ये रीजन था, बाकी आपका क्या रीजन है कमेंट में बताइए, आपस में डिस्कशन करिए और हमें भी बताइए। हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे भी आप हमसे जोड़ के बता सकते हैं क्या क्या रीजन हो सकते हैं और क्या क्या आप इसका नाम दे सकते हैं। फिर है ग, बाबा भारती ने डाकू खड़क सिंह से कौन सा वचन लिया? भाई जल्दी से बताइए। ये मैंने बहुत अच्छे से पढ़ाया है और बार बार अभी भी इस वीडियो में भी थोड़ा सा बैक करेंगे तो आपको इसका आंसर मैं दो तीन बार बता चुकी हूँ कि बाबा भारती ने डाकू खड़क सिंह से कौन सा वचन लिया था। वो मैंने आपको बताया था कि वो हमेशा खुद को, खुद से पहले किसको रखते हैं, समाज को, अपने मानवीय मूल्यों को रखते हैं। तो इसके लिए मैंने आपको क्या बताया था, उन्होंने कौन सा वचन लिया था, जल्दी से कमेंट्स करिए। और इसका आंसर मुझे ऐसा लगता है अब तक तो आपको याद हो जाना चाहिए। बाबा भारती ने खड़क सिंह से वचन लिया था कि वह इस घटना को किसी के सामने प्रकट ना करें। अब देखिए ये तो प्रश्न था, आपने एक लाइन में इसका आंसर दे दिया। अब अगर इमेजिन करिए कि आप खुद एग्जामिनर हैं, ठीक है, और आप मान लीजिए आपने जब कॉपी चेक किया तो आपने ये तो दिख गया, ठीक है, इस घटना के प्रति किसी के सामने प्रकट ना करें, इस इस घटना को किसी के भी सामने आप ये व्यक्त ना करें, प्रकट ना करें, किसी को भी इन शॉर्ट ये बात ना बताएं कि घोड़ा कैसे चोरी हुआ। लेकिन अब अगर इसके आगे अगर आप यहाँ पे रीजन लिख देते हो तो भाई आपके पूरे मार्क्स के और कह लीजिए कि उम्मीदवार बढ़ जाते हैं। कैसे? अब आपने यहाँ कारण लिख दिया, बाबा भारती ने खड़क सिंह से प्रार्थना की कि अच्छा ये दो बार की हो गया है, चलिए, प्रार्थना की वह इस घटना को सार्वजनिक ना करे ताकि लोगों का विश्वास गरीबों पर बना रहे। रहे भी दो बार हो गया है।
चलता है चलता है, बना रहे और समाज में मानवता जीवित रहे। तो भाई आपने ये देखा बाबा भारती क्या चाहते थे कि जो हमारा जो इस घटना को किसी के सामने ना व्यक्त हो और लोगों में क्या रहे, विश्वास बना रहे गरीबों के प्रति और मानवता कभी भी खत्म ना हो। ये एक छोटा सा पूरे जो कहानी है इसमें आप घुमा फिरा के इस बात को कई जगह लिख सकते हैं, क्योंकि बेसिक सार इस कहानी का यही है। ठीक, फिर आइए फिर आइए पंक्तियों पर चर्चा, पंक्तियों पर चर्चा करते हैं जल्दी से। कहानियों में से चुनकर कुछ वाक्य नीचे दिए गए हैं, इन्हें ध्यान से पढ़िए और इन पर विचार कीजिए। आपको इनका क्या अर्थ समझ में आया, अपना विचार लिखिए। तो भाई यहाँ पे कुछ ऐसे पंक्ति लिखी हुई है जो चैप्टर्स की लाइन है, पूरे पार्ट से उठाई गई हैं। तो अब आप लिखिए कि आप इससे क्या समझे। हालांकि अगर आपने अभी तक व्याख्या नहीं देखी है पाठ की, प्लीज जल्दी से जाइए वो व्याख्या देख लीजिए, ताकि आपको ये वाला पूरा वीडियो भी समझ आ जाए और अच्छे से। पहला प्रश्न, भगवत भजन से जो समय बचता वह घोड़े को अर्पण हो जाता। ये जो वाक्य है इससे आप क्या समझते हैं? ये अगर आपको याद हो तो स्टार्टिंग में ही ये लाइंस थी, बहुत ज्यादा आगे का नहीं था वो। स्टार्टिंग में जब घोड़े की बात बता रहे थे उसी पे वो खेत वेत के बाद के बाद ही ये वाला शायद लाइन थी कि भगवत भजन से जो समय बचता वह घोड़े को अर्पण हो जाता। अब देखिए यहाँ पे जब लिखा है भगवत भजन, इसका मतलब ये बाबा की बात है। बाबा किसकी? बाबा भारती की। क्यों? क्योंकि भगवत भजन कीर्तन ये सब कौन करते हैं? बाबा लोग करते हैं अधिकतर। आप देखे होंगे आस्था चैनल पे, बहुत सारे चैनल्स पे आपको दिख जाते हैं। तो यहाँ पे ये बात आपको समझ में कि ये बाबा की बात हो रही है, किसकी? बाबा भारती की। से जो समय बचता, भगवत भजन से जो भी समय बचता वह घोड़े को अर्पण हो जाता, वह घोड़े को अर्पण हो जाता, मतलब वो समय जो है घोड़े को चला जाता। अच्छा, इसको ऐसे समझिए, जैसे कि आप कोई बहुत मान लीजिए कोई गेम लाए हैं, ठीक है, या फिर कोई आप अगर जिन लोगों को नॉवेल पढ़ने का शौक हो वो इस चीज को बहुत अच्छे से कनेक्ट कर सकते हैं। अगर आप कोई नॉवेल पढ़ रहे हैं, हाँ, तो उसमें क्या होता है, या फिर कोई ऑडियो बुक सुन रहा है जिसकी सस्पेंस वाली स्टोरी है, तो जैसे ही आप एक चैप्टर पढ़ते हो, दो चैप्टर पढ़ते हो, आपका इंटरेस्ट बढ़ता जाता है। फिर आप अगर कुछ और अपना काम करो, जैसे पढ़ाई करो, एग्जाम है, पढ़ाई करो, पढ़ाई करने के बाद जो आपका फ्री टाइम बचता है ना, उस पर आप कोशिश करोगे कि आप उस बुक को दो। क्यों? क्योंकि वो आपको उस टाइम पे उस चीज से लगाव हो रहा है, आपको उसको और पढ़ने का मन कर रहा है, ठीक है। तो क्यों? क्योंकि आपको उससे कहीं ना कहीं एक कनेक्शन बिल्ड हो गया है, आप उससे प्यार कर रहे हो, ठीक है। ठीक उसी प्रकार बाबा भारती का जो घोड़ा था, उनका काम क्या था? भाई आप लोग स्टूडेंट्स हो, आपका क्या काम है? पढ़ाई करना, ठीक है। और बाबा भारती का क्या काम था? क्योंकि वो बाबा थे तो भजन कीर्तन, और क्योंकि वो देखिए समाज के हर तरीके के कह लीजिए कि वो लगाव से, या फिर उसको क्या कहेंगे कि मतलब किसी प्रकार के बाह्य आडंबर से वो पूरी तरह से दूर थे। उनको किसी चीज से मोह माया नहीं थी, मोह माया से परे थे वो पूरी तरह से। तो वहां पे लेकिन उनको जो है, उनका मेन काम क्या था कि भगवत का भजन करना, लोगों को अच्छी बातें बताना, मानवता के पाठ पढ़ाना। बेसिकली तो यही सब चीजें होती हैं कि हमें दूसरों के साथ सज्जन बनना चाहिए, हमें भगवान की आराधना करनी चाहिए, पूजा पाठ करनी, इस तरह की चीजें ही बोलते हैं। वो उनका प्रायर काम है, प्राइमरी काम है। जैसे आपका काम क्या है, पढ़ाई। अब उनसे जो समय बचता, मतलब आपका जैसे पढ़ाई से जो समय बचता है वो आप अपनी हॉबीज को देते हो, खेलने चले जाते हो, वो काम करते हो जो आपको अच्छा लगता है। ठीक उसी प्रकार बाबा के से जो समय बचा वो किसको जाता है, घोड़े को जाता है। क्यों? ऑब्वियसली क्योंकि उनको भी वो घोड़ा पसंद था, वो घोड़ा उनके लिए प्रिय था, इसलिए यहाँ पे जो ये बात बोली जा रही है वो अर्पण हो जाता है, वो समय उनको अर्पण हो जाता है। अर्पण का मतलब हम किसी को कोई चीज समर्पित कर देते, दे देना, ठीक है। अब इसका रीजन आप चाहो तो इसका लिख लो। इसका अर्थ हमने क्या है कि बाबा भारती अपने भजन और धार्मिक गतिविधियों के बाद बचा हुआ समय अपने घोड़े की देखभाल और उसके साथ बिताते थे। देखिए यहाँ पे चैप्टर में था ना, क्या करते थे, घोड़े की देखभाल करते थे और उसके साथ बिताते थे। देखभाल कैसे करते थे, मैंने आपको बताया था, वो उसकी ग्रूमिंग करते थे, उसको कंघी करते थे, खाना खिलाते थे, उसको नहलाते थे, उसको प्यार से रखते थे। जैसे क्या होता है, अब मैं आपको एक चीज बताऊं, अगर आपने कोई मान लीजिए कोई नई नोटबुक खरीदी है तो आप उसको कैसे रखते हो, प्रॉपर कवर करके, या फिर अगर आपका अभी मोबाइल होगा, आप मोबाइल में ये वीडियो देख रहे हो या फिर लैपटॉप में देख रहे हो, तो आप एक चीज समझना कि आप उसको बहुत प्यार से रखते हो, उसको कवर चढ़ाते हो, उस पर टेम्पर्ड लगवाते हो, क्यों? ताकि वो गंदा ना हो जाए, उसकी लाइफ और लंबी हो जाए, गिरे तो उसको चोट ना लगे। उसी प्रकार बाबा भारती के लिए इंपॉर्टेंट क्या था, उनका घोड़ा। तो वो उसको बहुत प्रॉपर ग्रूमिंग करते थे, उनकी कंघी करते थे, उसको खाना खिलाते थे, उसको क्लीन रखते थे, मतलब अपने से लगाव था उनका, तो इसलिए वो उसको बहुत अच्छे से रखते थे। इससे पता चलता है कि उनका ध्यान और प्रेम पूरी तरह से किस पे था, अपने घोड़े के प्रति था, ठीक है। ये उन, उन्होंने इस वाक्य से, मैं तो भाई ये समझी, अब आप क्या समझे उसको कमेंट सेक्शन में बता दो। फिर हम देखते हैं कि आपने जो समझा है क्या वो भी इसमें ऐड हो सकता है कि नहीं, और बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि दुनिया में यकीन मानिए कोई चीज गलत नहीं होती। हो सकता है हम जिस चीज को जिस साइड से देख रहे हैं वो आपके नजर में गलत हो और मेरी तरफ से वो आपका गलत हो। जैसे कि अगर हम ये सिक्स लिखे हैं, यहाँ दो लोग हैं, यहाँ पे एक लोग है, यहाँ दो लोग हैं, ठीक है। तो भाई अगर ये सिक्स हम फर्स्ट के साइड से देखेंगे तो ये सिक्स है, लेकिन अगर यही हम टू के साइड से देखेंगे तो ये क्या है, ये नौ है। तो अगर दोनों इस पे बहस करेंगे तो भाई ये गलत है, क्योंकि दोनों अपनी अपनी जगह सही है, दोनों की परिस्थिति अलग है, दोनों का जगह अलग है। तो भाई अगर नजरिया हम लोग दोनों का, अगर ये दो एक की जगह आके बैठ के देखेगा तो उसको भी क्या दिखेगा, छह, और या फिर एक दो की जगह जाके देखेगा तो उसको भी क्या दिखेगा, नौ।
तो इसलिए भाई दुनिया में सही और गलत जैसी कोई चीज नहीं होती है, तो भाई अपने सही और गलत की परिभाषा रखिए और आप जो भी लिखिए, जो भी चीज बताइए, उसका वैलिड रीजन बताइए कि मैंने इसलिए ऐसा किया है। हो सकता है वो रीजन में कुछ गलती हो या रीजन के थोड़े से हेर फेर के कारण आपका उत्तर भी बदल सकता है, ठीक है। तो जल्दी से बताइएगा। फिर दो और वाक्य आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहे। बाबा ने घोड़ा दिखाया घमंड से, खड़क सिंह ने घोड़ा देखा आश्चर्य से। भाई मेरे को तो भाई पर्सनली बताऊं तो मुझे इस पूरे पार्ट में ये लाइन मुझे बहुत ही प्यारी लगी, क्योंकि जिस तरह से इसमें लिखा गया है वो मुझे बहुत आकर्षित किया, पता नहीं क्यों। उसमें लिखा है कि बाबा ने घोड़ा दिखाया घमंड से, बहुत घमंड में उन्होंने अपना घोड़ा दिखाया, देखो खड़क सिंह मेरे पास ऐसा घोड़ा है। बाबा ने घोड़ा दिखाया घमंड से और खड़क सिंह ने घोड़ा देखा आश्चर्य से। हाँ, घोड़ा देखा आश्चर्य से, वाह भाई क्या घोड़ा है। देखिए बाबा ने क्या देखा घमंड से, क्या घोड़ा है, और क्या घोड़ा है, वाक्य एक ही है, एक घमंड से है और एक आश्चर्य से है, ठीक है। मुझे ये लाइन बहुत पसंद लगी। तो भाई अब इस चीज का आंसर आपको ये इस वाक्य से क्या समझ आया? भाई यहाँ पे बाबा भारती जो हैं वो बता रहे हैं कि वो जब घोड़ा दिखा रहे थे, सॉरी सुदर्शन जी बता रहे हैं कि जब बाबा भारती घोड़ा दिखा रहे थे तो वो बहुत घमंड से दिखा कि देखो मेरे पास कितनी अच्छी चीज है, ये कितना अच्छा लग रहा है, ये ये फोन देखो मेरा, मेरा कितना लेटेस्ट है, मैंने लेटेस्ट आईफोन लिया हुआ है। एक बात पे बता रही हूँ, ठीक है, क्योंकि आप लोग इन सब एग्जाम्पल से कनेक्ट करोगे, इसलिए भाई हम कोई भी एग्जाम्पल ले सकते हैं जिससे आपको समझ में आना चाहिए। हमारा अल्टीमेट गोल यही है कि जो भी हम पढ़ रहे हैं, जो भी लिख रहे हैं, समझ वो आपके दिमाग में जाना चाहिए, आपको अच्छे से क्लियर होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे वही बता रहे भाई, उन्होंने घमंड से दिखाया बाबा भारती ने कि देखो मेरे घोड़े में इतने गुण हैं, और वहीं पर जो हमारे खड़क सिंह हैं वो भी बहुत आश्चर्य से देखे कि वाह भाई क्या घोड़ा है और कितने, मतलब सही बात है कि कितने गुण हैं। बात दोनों एक ही कह रहे हैं पर दोनों की एक इस साइड से देख रहे हैं और एक इस साइड से बोल रहे हैं। तो यहाँ पे ये नाटक की प्रस्तुति उन्होंने की है थोड़ी सी, ठीक है। तो इसका आंसर देख लेते हैं जल्दी से। अर्थ क्या है? बाबा भारती अपने घोड़े की विशेषताओं और उसकी सुंदरता को दिखाते हुए गर्व महसूस कर रहे थे। यहाँ दो लोगों की फीलिंग है, बाबा भारती क्या कर रहे थे? गर्व महसूस कर रहे थे। ये देखिए कहाँ गए बाबा भारती जी, ये हैं, ठीक है। और ये क्या महसूस कर रहे थे? गर्व महसूस कर रहे थे। जबकि खड़क सिंह घोड़े की विशेषताओं को देखकर चकित और प्रभावित हुआ था। ये दो चीजें हैं। बाबा भारती क्या कर रहे थे? गर्व थे कि मेरे पास ऐसा घोड़ा है, और खड़क सिंह बड़ा आश्चर्य कर रहा था कि भाई ऐसा भी घोड़ा है दुनिया में, वो भी बाबा भारती के पास। तो बहुत ही प्रभावित भी हुए थे, वाओ क्या घोड़ा है, है ना। वैसे ही मतलब वहां पे दोनों के बहुत प्यारे इमोशन है। देखिए कहानी है तो कहानी में आप इमोशंस नहीं दिखा सकते हो एक्टिंग करके, वहां पे इमोशन कैसे दिखते हैं, शब्दों के माध्यम से। तो यहाँ पे जो हमारे सुदर्शन जी हैं लेखक ने, वो बहुत ही प्यारे तरीके से पूरे इसको क्या किया है, पूरा जो पाठ है उसको एक कहानी नाटक के रूप में प्रस्तुत करने की कोशिश की है। फिर आ जाइए भाई हमारा दूसरा, वह डाकू था जो वस्तु उसे पसंद आ जाए उसे उस पर अपना अधिकार समझता था। भाई यहाँ पे ये जो कथन है बहुत ही स्ट्रिक्टली बोला गया है कि वह डाकू था, उसको जो जो चीज जो वस्तु पसंद आ जाए उस पर वो अपना अधिकार समझता था कि वो जो वस्तु उसको पसंद आ गई वो मेरी है। तभी तो डाकू है, जो चीज उसको पसंद आई दूसरों से छीन लेता था, इसलिए तो वो डाकू कहलाता है, है कि नहीं। और एक चीज याद रखिएगा, डाकू खड़क सिंह का नाम ना मतलब बहुत पहले से चला आ रहा है और इस पे मतलब एक अनुप्रास अलंकार में एक है भी, खड़क सिंह के खड़कने से खड़कती हैं खिड़कियां, ख ख ख ख, यहाँ पे पुनरावृत्ति है इसलिए यहाँ पे क्या अनुप्रास अलंकार है। ये अनुप्रास और ये सब वाला पार्ट भी हम बहुत अच्छे से कवर करेंगे आपको जब हम इसके व्याकरण पे आएंगे, ठीक है। अभी जल्दी से इस पे आ जाते हैं। वह डाकू था जो, यहाँ पे किस डाकू की बात हो रही है, डाकू खड़क सिंह की। वह डाकू था जो वस्तु उसे पसंद आ जाए उस पर अपना अधिकार समझता था। तो जो वस्तु उसे पसंद आ जाती थी उस पर क्या वो उसका अधिकार है, ये वस्तु तो मैं लूंगा, ये वस्तु मेरी है, इस पर ये पूरी तरह से क्या समझता था, अपना अधिकार समझता था। तो इसका अर्थ आप क्या समझे, खड़क सिंह एक डाकू होने के नाते अपनी पसंद की किसी भी वस्तु पर अधिकार समझता था और इस घोड़े को भी वह अपना मानने लगा था। तो भाई वो क्या था, ये जो घोड़ा था उसको भी वो अपना मानने लगा था। क्यों मानने लगा था, क्योंकि उसने सीधा से बोला कि भाई मैं डाकू हूं, मुझे जो चीज पसंद आएगी मैं ले लूंगा, और मुझे ये बाबा भारती का ये घोड़ा बहुत ही पसंद आया है तो ये घोड़ा अब मेरा हुआ, ठीक है। वहां पे वो इस तरह से बोलना चाह रहा है। भाई शब्द उनके हैं, मैं थोड़ा सा एक्टिंग करके पढ़ा देती हूँ ताकि हिंदी में ये सब चीजें जब आप थोड़ा सा एक्शन में पढ़ोगे ना तब आपको मजा आएगा, समझ में आएगा। भले आप हो सकता है वो लाइन भूल जाओ, लेकिन जब हम थोड़ा एक्टिंग वगैरह आपको याद रहेगी ना कि हाँ आद्या मैम ने ऐसे किया था खड़क सिंह के लिए, वो बहुत ही आश्चर्य से देख रहा था और बाबा भारती बहुत ही घमंड से दिखा रहे थे, तो इससे ना आपको वो चीजें एक्सप्रेशन भी याद होता है, क्योंकि दिमाग केवल शब्द नहीं देखता है, कान केवल सुनता ही नहीं है, आईज और ईयर्स का जो कॉम्बिनेशन है वो दोनों दिमाग में छपता है, कौन कैसे बोल रहा है, कोई कौन कैसे चीजें लिखी हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दो और वाक्य हैं, जल्दी से इसको भी देखते हैं।
बाबा भारती ने निकट जाकर उसकी ओर ऐसी आंखों से देखा जैसे बकरा कसाई की ओर देखता है और कहा, यह घोड़ा तुम्हारा हो चुका है। ये जो यहाँ पे थे ये बहुत ही करुण वाला सीन था। अच्छा देखिए, कसाई का मतलब पता है, वो इंसान जो बकरा को काटता है, जो बकरा हलाल होने वाला, तो हलाल मतलब जो मरने वाला होता है, ठीक है। अब देखिए जो इंसान मरने वाला है वो कैसे देखेगा जो हमारे कसाई है, जो उसको काटने वाला है, बहुत दया मतलब भावुक दृष्टि से होता है ना कि यार अब तो मैं कटने ही वाला हूं, वैसे ही दृष्टि से। कौन देखा? देखिए ऐसे इमेजिन करिए, बकरा और कसाई, ठीक। रुकिए मैं यहाँ पे आपको लिख के दिखाती हूँ थोड़ा सा। ये बकरा हो गया और इन्होंने इसको कैसे देख, किसको देखा, किसको देखा भाई? कसाई को, ठीक है। और यहाँ पे ही आप लिख दीजिए बकरा कौन है यहाँ पे? बाबा भारती। और बाबा भारती ने किसको ऐसे देखा है? तो अगर आपको याद हो तो बाबा भारती ने किसकी ओर देख करके वो इस तरीके से बोल रहा था? डाकू की ओर। और डाकू कौन था हमारा? डाकू कौन था? डाकू हमारा था डाकू खड़क सिंह, ठीक है। बकरा कौन? बाबा भारती। कसाई कौन? डाकू। क्यों? क्योंकि जैसे बकरा काट, जैसे सॉरी कसाई काट देता है बकरे को, वैसे ही और बकरा हार जाता है अपने जीवन से। यहाँ पे डाकू खड़क सिंह ने बाबा भारती को हरा दिया था। उनके जीवन के जो सबसे मूल्य कह लीजिए, जो उनके जीवन पे सबसे प्रिय था, उसको उनसे अलग कर दिया था। इसलिए बाबा भारती ने उनको कैसे एक बहुत ही करुण भरी दृष्टि से देख रहे थे, ठीक है। जैसे बकरा की ओर देखा, कहा ये घोड़ा तुम्हारा हो चुका है, और उन्होंने कहा ठीक है ये घोड़ा तुम्हारा हो चुका है, मतलब मैं हार चुका हूं, वो क्विट कर दिए हैं घोड़े को, ठीक है। अब इसका आंसर देखते हैं। इस पंक्ति से स्पष्ट है कि बाबा भारती खड़क सिंह को एक डर और चिंता की दृष्टि से देख रहे थे। भैया डर क्यों? डर क्यों? क्योंकि वो अब काटने वाला, कभी भी बकरे के ऊपर कसाई तलवार काट सकता है। ठीक उसी प्रकार जो खड़क सिंह है वो घोड़े को ले जा चुका है। अब वो उनके जीवन में एक डर है। डर कैसा था कि भाई वो घोड़ा मेरे से चला गया, अब मैं उसके बिना कैसे रहूंगा, उसको इस बात का टेंशन था ना, उस चीज का डर, ठीक है। और चिंता की दृष्टि से, चिंता कैसे, अब मेरा घोड़ा मुझसे दूर है, मैं उसको देखभाल नहीं कर पाऊंगा, तरह तरह की चिंता। और यहाँ पे एक और करुणा भी आप डाल सकते हो, चिंता के साथ साथ आप करुणा भी लिख सकते हो। करुणा की दृष्टि से देख रहे थे, जैसे बकरा कसाई की ओर देखता है। और उन्होंने खड़क सिंह को घोड़ा सौंपते समय अपने भावनात्मक स्थिति को व्यक्त किया है। जब उन्होंने ये बोला कि यह घोड़ा तुम्हारा हो चुका है, ऐसा बोल करके उनके मन में जो उनकी भावना थी उसको उन्होंने क्या किया है, व्यक्त किया है कि भाई ठीक है, अब ये घोड़ा तुम्हारा हो चुका है। वो बहुत ही करुणा भरी दृष्टि से, वो बहुत ही कौन सी दृष्टि से, डर भरी दृष्टि से खड़क सिंह को देख रहे थे। चलो भाई अब चलते हैं आगे। फिर एक लाइन है, इसका अर्थ जल्दी से बताइए। पहेली हो गई है ना, समझो तो जानू। चलो, उनके पांव अस्तबल की ओर मुड़े, परंतु फाटक पर पहुंचकर उनको अपनी भूल प्रतीत हुई। भाई देखिए, उनके उनके जो पांव है कहाँ पड़े, अस्तबल। अस्तबल मैंने आपको बताया था कहाँ कहते हैं, जहां घोड़ा रहता है, ठीक है। तो वहां पे ये सीन तब का है जब कहानी की एंड था, खड़क सिंह ने घोड़ा लाके रख दिया था, उस टाइम के बाद की बात है। जब वो सुबह उठते हैं, स्नान करने के बाद आते हैं, तो वो उनको थोड़ी पता था कि घोड़ा वही है, वो तो अपनी आदत से मजबूर नींद में ऐसे गए वहां तक। उनके पांव अस्तबल की ओर मुड़े, वहां पे अस्तबल की ओर क्या हुआ, मुड़ गए उनके पैर, और परंतु फाटक पर पहुंचकर उनको अपनी भूल प्रतीत हुई। और जैसे ही वो उस फाटक तक पहुंचे, उनको अपनी भूल प्रतीत हुई। क्या भूल थी? कि भाई घोड़ा वहां पे होगा, उनका इंतजार कर रहा होगा, ये उनकी भूल थी। क्यों थी? क्योंकि ऐसा कुछ भी नहीं था, घोड़ा वहां पर नहीं था। घोड़ा कहाँ था? क्योंकि उनके दिमाग में क्या था कि घोड़ा तो चोरी हो गया है, घोड़ा उनको नहीं पता था कि घोड़ा को वापस रख दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे वो पहुंचकर क्या हुआ, उनको अपनी भूल का प्रतीत हुआ। फिर इसका अर्थ क्या दिखा है, इसकी व्याख्या में लिखा है, इस वाक्य से पता चलता है कि बाबा भारती जब अस्तबल की ओर बढ़े तो उन्होंने एहसास हुआ, तो उन्हें एहसास हुआ कि उन्होंने कुछ गलती की है, जिससे उनकी निराशा और आत्म मूल्यांकन का संकेत मिलता है। देखिए भाई क्या होता है वहां पे, जब उनको इस बात का अफसोस हुआ कि नहीं मेरा घोड़ा तो नहीं है, उनको कह लीजिए कि यहाँ पे ना उनको एक निराशा हुई, वहां पहुंच करके उनको ये फील हुआ अरे यार क्या गलती हो गई, आदत से मजबूर होता है ना। तो यहाँ पे वो वही बात कह रहे हैं। अगर आपको इसका अर्थ लिखना है तो भाई आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो भाई मुझे उम्मीद है आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। और अब बढ़ते हैं आगे की ओर। कहानी को एक बार फिर से पढ़िए और निम्नलिखित पंक्ति के विशेष में पता लगाकर अपनी लेखन पुस्तिका में लिखी। अच्छा भाई, ये अब आप ये जो वाक्य है इसमें एक पंक्ति दी हुई है और उसके बाद जो भी प्रश्न है उसके आपको उत्तर देने हैं, ठीक है भाई। जल्दी से पढ़ते हैं हमारा क्या है, किस विषय में बात हो रही है। यहाँ पे जो संदर्भ है वो ये है, दोनों के आंसुओं का उस भूमि की मिट्टी पर परस्पर मेल हो गया। ये कहानी की अंतिम लाइन है। मुझे पता नहीं क्यों ये लाइन भी बहुत अच्छी लगी भाई। कितने कितनी खूबसूरती से जो सुदर्शन जी हैं उन्होंने ये बात व्यक्त की। यहाँ पे ये अगर आपको याद हो कहानी की एंडिंग लाइन थी कि वहां पे दोनों के आंसुओं का उस भूमि की मिट्टी पर परस्पर मेल हो गया। किस किस के आंसुओं का मेल हो गया था अगर आपको याद हो, मैं आपको बता दूं, खैर तो आपको आगे के प्रश्न करने में थोड़ी आसानी होगी, समझने में भी। जैसे ही खड़क सिंह बाहर निकलते हैं घोड़ा बांधने के बाद, वापस रखने के बाद, तो उनके जो आंसू थे वो कैसे थे? पश्चाताप के आंसू थे। और जो हमारे जब वहां पे जाते हैं कौन, बाबा भारती, वो घोड़े को देख के बहुत प्रसन्न थे। तो भाई दोनों, एक के खुशी के आंसू गिर रहे थे और एक के पश्चाताप के आंसू थे, और दोनों उसी भूमि के मिट्टी पर गिरे। भाई कितनी खूबसूरती से हमारे जो लेखक है उन्होंने ये बात को लिखा है। मतलब मेरे को तो मजा आ गया। आपको बताओ आपका क्या सीन है, मेरे को तो बहुत मजा आया ये पढ़ने के बाद। मतलब इमेजिन करो यार, एक अस्तबल है, वहां पे घोड़ा बंधा हुआ है, उसके बाहर में डाकू बांध करके जा रहा है, वो रो दिया, उसके आंसू नीचे गिरे, वो मिट्टी गीली उतनी दूर का एरिया। फिर वहां पे हमारे कौन, बाबा भारती आए, घोड़े को देखे, देख करके बहुत प्रसन्न हुए और वो रोते रोते उनके भी आंसू मिल गए, जहां गीली मिट्टी थी उसी पर वो भी आंसू मिल करके। कितना ही प्यारा संगम उन्होंने बताया है। वो चाहते तो भाई यही एक लेखक की विशेषता होती है, वो चाहते तो सिंपल लिख सकते थे एक खुशी के आंसू रोया और एक पश्चाताप के आंसू रोया, लेकिन नहीं, उन्होंने दोनों आंसुओं का मेल करा दिया। कितनी प्यारी बात है। अब चलो इससे जुड़े प्रश्न उत्तर कर लेते हैं। किस किस के आंसुओं का मेल हो गया जल्दी से बताइए। सबसे पहले किसके आंसू थे? हमारे खड़क सिंह के, और दूसरा किसके थे? बाबा भारती के। देखते हैं हम सही बोल रहे हैं कि नहीं, बोल तो देते हैं। हाँ, बाबा भारती और खड़क सिंह के आंसुओं का मेल हो गया, चलो मिलन हो गया। नेक्स्ट, दोनों के आंसुओं में क्या अंतर था? भाई मैंने अभी बताया आपको, इसका आंसर तो अब आपको जल्दी से लिखना पड़ेगा क्योंकि मैंने अभी तुरंत बताया, पूरी स्टोरी समझा दी थी यहाँ पे किस किस कैसे किस किस के आंसू थे और कैसे आंसू थे। बाबा भारती के आंसू खुशी और संतोष के थे, प्रसन्नता के थे, जो उनकी उदारता और परोपकार का संकेत थे। भाई उन्होंने उनकी उदार भावना थी, उन्होंने उदारता किया कि नहीं मैं, मेरे से पहले समाज जरूरी है, मेरा घोड़ा चला गया कोई बात नहीं, लेकिन समाज से मानवता नहीं जानी चाहिए, विश्वास नहीं डगमगाना चाहिए, ठीक है। और वो परोपकार का संकेत थे, ठीक है।
और उनको क्यों, किस बात का संतोष यहाँ लिखा है, क्यों थे भाई संतोष के आंसू? क्योंकि उनको इस बात का संतोष हो गया था कि नहीं, उनका घोड़ा उनके पास आ गया है। एक तो इस बात का संतोष था कि उनका घोड़ा उनके पास आ गया, लेकिन मानवता बची रहेगी। लोगों ने पाठ सीखा, बाबा ने किसी को ज्ञान दिया, ज्ञान की बात कही तो वो लोगों के जहन तक उतर गई। इस बात का उनको संतोष था कि चलो समाज में से एक बुरा आदमी तो कम हुआ। आप समझ रहे हैं क्या होता है कि देखिए समाज की जो सबसे छोटी इकाई है वो है हम स्वयं, ठीक है। एक इंसान एक इंसान से ग्रुप बनते हैं, उसके बाद समूह, समूह से मान लीजिए हम, मैं हूँ, मेरे परिवार बना, परिवार से बहुत सारे परिवार आए, मोहल्ला बना, मोहल्ले बहुत आए, फिर क्या बना, कस्बा बना, कस्बा से सिटी बनी, सिटी से बहुत सारे, इस तरीके से करते करते देश बना है, ठीक है। तो समझ लीजिए अगर पूरे बड़े से, अगर हम बड़े समूह के पूरे देश की बात करें और अगर एक छोटा इंसान आज हम खुद को भी सुधार लेना तो बहुत सारी चीजें चेंज हो सकती है। कहते हैं ना कि अगर एक इंसान पढ़ लेता है तो पूरे आने वाले कितने कुल पढ़ लेते हैं। ठीक उसी प्रकार यहाँ पे भी वो यही बात कह रहे हैं, उनको संतोष था कि चलो एक इंसान तो मानवता को इज्जत देना सीख गया, लोगों का विश्वास अब नहीं डगमगाएगा, इस बात का उनको संतोष हो गया था, जो उनकी उदारता परोपकार का संकेत था। और खड़क सिंह क्या था, खड़क सिंह के आंसू कैसे थे? खड़क सिंह के आंसुओं अब रेड से पश्चाताप और खेद के थे। ये खेद का मतलब याद है, रुकावट के लिए खेद है, मतलब यहाँ पे जो है पश्चाताप के थे, किस बात के खेद कहते हैं, कह लीजिए क्षमा, ठीक है। पश्चाताप, मुझे गिल्टी है, मुझे बहुत गिल्ट हुआ कि मैंने ये काम क्यों किया। कई बार ऐसा होता होगा, अगर आपको ध्यान हो कि आप ही से कि कई बार किसी की कोई फेवरेट चीज आपसे टूट गई हो, ठीक है, और हम लोग अधिकतर क्या करते हैं, उसको ऐसे ही लगा देते हैं कि ठीक है भाई मेरे से नहीं हुआ, हाँ। लेकिन जब आपको पता चलता है कि वो चीज़ किसी के लिए बहुत प्रिय थी और वो आपसे टूटी थी, आप भले उसको बताओ ना बताओ, लेकिन अंदर ही अंदर आपको बहुत पश्चाताप होगा, आपको गिल्टी होगी। कोई गलती अगर आपसे हो गई है और अगर आप उस गलती को जब तक बोल ना दो या एक्सेप्ट ना कर लो, आप ये देखना आपकी अंतरात्मा से उसकी ग्लानि होती रहेगी, उसका पश्चाताप आप करते रहोगे कि क्यों किया क्यों किया। लेकिन एक बार बोल दोगे ना तो वो चीज़ें वहां पे सॉर्ट आउट हो जाती हैं, आपका मन भी हल्का होता है। और खेद क्यों, उनको बहुत क्षमा, मतलब उनको बहुत बुरा लग रहा था खुद पे यार कि मैंने क्यों ऐसा किया, मतलब ऐसा मुझे नहीं करना चाहिए था, वो इतने अच्छे, इतना मतलब उनकी थिंकिंग इतनी अच्छी है और मैंने उन्हीं के साथ गलत कर दिया, जो उसकी गलती और बाबा भारती की महानता को स्वीकारने का संकेत था। तो भाई यहाँ पे शीर्षक भी हमारा साबित हो गया, हार गए हमारे बाबा भारती, लेकिन जीता था पहले खड़क सिंह। लेकिन फिर आता है कहानी में एक ट्विस्ट और बाबा भारती की एक लाइन ने पूरी की पूरी कहानी को ट्विस्ट कर दिया और फिर बाबा भारती हमारे जीत गए और खड़क सिंह हार गया। ठीक है, ये थी पूरी स्टोरी और इसके ये वाला पार्ट। नेक्स्ट, दिनचर्या। दिनचर्या का मतलब पता है? दिनचर्या, दिन का मतलब है आपकी पूरी सुबह से लेके शाम तक वाला जो दिन होता है, एक दिन, और चर्या मतलब आप क्या क्या चीजें कर रहे हो। दिनचर्या मतलब आपके डेली की रूटीन। तो भाई यहाँ पे आप देखते हैं इससे रिलेटेड क्या क्वेश्चन आ गया, पर्सनल क्वेश्चन आ गया है ना, आइए देखते हैं। कहानी पढ़कर आप बाबा भारती के जीवन के विषय में बहुत कुछ जान चुके हैं। हाँ भाई, हमें सुदर्शन जी ने बताया तो हम जान गए। हम किसी के, वैसे तो हम किसी की पर्सनल लाइफ में घुसते नहीं हैं, लेकिन क्योंकि ये हमारे क्लास सिक्स के मल्हार पाठ में है तो भाई हम इसलिए जान चुके हैं। ये बात तो सच है। ये NCERT वाले लिखने वालों को भी ये प्रश्न, मतलब समझ रहे हैं ना, उनको भी बहुत अच्छे से पता है। अब आप कहानी के आधार पर बाबा भारती की दिनचर्या लिखिए। वे सुबह उठने से लेकर, भाई सुबह उठने से लेकर रात के सोने तक क्या क्या करते होंगे लिखिए। इस काम में आप थोड़ा बहुत अपनी कल्पना की का सहारा भी ले सकते हैं। तो भाई यहाँ पे आप अपनी कल्पना को खोलिए। यहाँ पे कल्पना चावला या फिर कल्पना किसी लड़की की बात नहीं हो रही है, आप अपने कह लीजिए कि थिंकिंग के जो चक्षु हैं उसको खोलिए और सोचिए कि बाबा भारती के बहुत सारी चीजें हमें पता चल गई, उनके दिन की क्या रूटीन थी, पूरे उनकी डेली रूटीन आप लिखिए। अब देखिए यहाँ पे कई बच्चे, मैंने आपको बार बार बोल रही हूँ प्रेजेंटेशन पे ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे अब आप जो है लिखेंगे कैसे वो उठते थे, उठ के अपना इधर उधर जाते थे, भजन करते थे, कीर्तन करते, आप ऐसे लिखोगे, ठीक है। लेकिन अगर आप इसी को डिवाइड कर दो, सुबह, दोपहर, शाम, वो रात, मतलब वो ऐसे अगर आप बांट दोगे ना तो आपको आसानी होगी और एग्जामिनर को चेक करने में आसानी होगी, ठीक है। तो भाई मैंने तो यही किया है, अब आप देख लीजिए अपना। भाई मैंने तो जो बाबा भारती के जो पढ़ के मैंने जो आंसर निकाला है वो है आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा। सुबह सुबह उठ के क्या करते थे? सुबह जल्दी उठकर ठंडे जल से स्नान करते थे। ये बात मुझे कैसे पता? ये बात मुझे तब पता चली जब हमारा घोड़ा चोरी हो गया था, उसके बाद बाबा भारती आए थे, तो उसमें था ना सुबह चार बजे वो उठते, मतलब जो तीसरा पहर लग चुका था वो उठ के नहा रहे थे ठंडे पानी से। तो ये लाइन भाई मैंने इसलिए लिखी है, ठीक। भगवत भजन और धार्मिक पूजा पाठ वो करते ही थे। क्यों? क्योंकि भाई वो बाबा थे, स्टार्टिंग में ही ये चीज मेंशन था कि भगवत भजन से जो समय बचता वो घोड़े को अर्पण हो जाता, इसलिए मैंने ये लिखा। फिर घोड़े की देखभाल, उसे दाना पानी देना और अस्तबल की सफाई, ये भाई मैंने सोच के लिखा है। क्यों? क्योंकि भाई घोड़ा जहाँ पे, जो इंसान जहाँ रहता है ना, जो उससे बहुत प्यार करता है, तो उसकी साफ सफाई करके रखता है, ठीक है। फिर क्या है, प्रकृति का ख्याल रखते थे, ये भी मैंने सोच के रखा। क्यों लिखा? क्योंकि देखिए प्रकृति का ख्याल कैसे कोई रखता है? प्रकृति का ख्याल रखने के लिए, क्योंकि वो अपने गांव से, अपने कस्बे से दूर रहते थे। कहाँ पे? एक मंदिर में, जहाँ के आसपास थोड़ा प्रकृति या पेड़ वेड़ रहते हैं ना, तो वो उसके ख्याल रखते थे और साफ सफाई करते थे, ठीक है। इसलिए मैंने भाई प्रकृति का ख्याल रखा है।
फिर दोपहर में क्या करते थे? भोजन जो साधारण और सरल होता था। भाई बाबा हैं, थोड़ा बहुत तो हम भी सोच सकते हैं, हमें उन्होंने दिया है, कितनी छूट है मेरे पास, मैं सोच सकती हूँ। तो मैंने तो भाई यही सोच के लिखा है कि भोजन करते थे जो साधारण हो और सरल होता हो। वो मांस मच्छी मैं इन सबसे थोड़ा लिखी हूँ कि मतलब वो ये सब नहीं खाते थे। और घोड़ा भी क्या है हमारा, मांसाहारी जीव नहीं होता है, ठीक। कुछ समय भजन पूजन, भजन पूजा या लेखन कार्य में व्यस्त रहना। देखिए कुछ भजन पूजा होती थी शाम में, ये के दोपहर की बात है, मतलब पूजा पाठ में वो दोपहर में भी रहते थे। क्यों भाई उनका, अब देखिए, अब आप स्टडी करते हो, सुबह स्कूल में पढ़ते हो ना, स्कूल में पढ़ने के बाद क्या करते हो, फिर घर आके कोचिंग पढ़ते हो, कोचिंग में पढ़ते हो ना, अपना मेन काम आप छोड़ नहीं रहे हो, चाहे दिन हो चाहे रात हो, शाम में भी फिर अपना एक बार होमवर्क करोगे और होमवर्क के बाद फिर जब आपको टाइम मिलेगा आपको एक्चुअली में सेल्फ स्टडी करोगे, तब आप Magnet Brains को उठाओगे या और भी अपने ऑनलाइन स्टडीज को उठाओगे और उसको काम करोगे, करते हो ना पूरे दिन में। तो इसलिए भाई ये जो चीज़ है उनका मेन प्राइमरी काम क्या है, बाबा है तो उनका भजन कीर्तन चलेगा पूरे टाइम, आपको ये लिखना पड़ेगा, ठीक। तो उसके क्या कुछ समय भजन पूजन या लेखन का कार्य में व्यस्त रहते। फिर घोड़े के साथ समय बिताना, भाई घोड़े के साथ समय बिताना का काम वो भी कभी नहीं छोड़ते। क्यों? क्योंकि उनको वो काम प्रिय था। अपने आसपास के जगह की सफाई करते होंगे। भाई मंदिर में रहते थे और मंदिर कहाँ होता है हमारा, साफ सुथरी जगह पे, मंदिर कभी गंदा नहीं रखते हैं अधिकतर। तो मैंने ये सोच करके लिख दिया भाई वो अपने आसपास की जगह का साफ सफाई करते होंगे। ये लाल बिंदी लग गई है, ओके मिट गई, चलो। फिर आया शाम। शाम में कैसे भगवान के भगवान के भजन में संलग्न रहना। देखिए क्या होता है शाम के वक्त ना भजन होता है, कीर्तन होता है मंदिरों में। आप भी देखे होंगे मम्मी लोग थाली उली सजा करके जाती हैं, दिए हुए बना करके मंदिर में जा रही हूँ दिया जलाने शनिवार के दिन, तो उसमें भजन वजन होता है। तो शाम में भी क्या उनका प्राइमरी काम है, भजन में वो अपना रहते हैं, वहां पे अपना कीर्तन वगैरह करते रहते हैं। फिर क्या है, गाँव के लोगों की सहायता और सलाह देना। भाई गांव के लोगों की सहायता, देखो शाम का वक्त है, शाम के वक्त में क्या होता है, सब लोग बाहर निकलते हैं, धूप से हट जाता है, सब बाहर निकल के बैठे हैं, बातचीत कर रहे हैं। तो यहाँ पे वही वो बोल रहे हैं कि फिर वो अपना ज्ञान देते हैं। किसको देते हैं? बाबा। बाबा है तो भाई जब तक वो ज्ञान ना दे, जब तक हमारे बाबा दूसरों को कह लीजिए कि अच्छी बातें ना सिखाएं, तो फिर किस काम के बाबा, है कि नहीं? तो यहाँ पे मैंने इसे लिखा है गांव के लोगों की सहायता या फिर सलाह देने का काम करते हैं। होता है कई बार क्या होता है ना कि हम फिजिकली बहुत लोगों की हेल्प नहीं कर पाते हैं, लेकिन हमारे सजेशंस उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इसी प्रकार लिए मैंने लिखा है। फिर है घोड़े की देखभाल करना और घोड़े पर सवार होकर घूमने जाना, ये वाली बात है। याद है आपको, जब तक वो आठ से दस मील नहीं घूम लेते थे शाम को उनको चैन नहीं होता था, इसलिए मैंने ये वाली बात लिख दी है। फिर है भोजन के बाद ध्यान और साधना करना। भाई रात को क्या होता है, वो खाना उना खा लिए, खाने के बाद क्या है वो भोजन किए और उसके बाद ध्यान और साधना भी करते थे। रात में बैठ करके थोड़ी देर मेडिटेट करना चाहिए।
घोड़े की रात की देखभाल करते थे, उसे आरामदायक स्थिति में रखना। क्यों रखते थे घोड़े को आरामदायक स्थिति में भाई? क्योंकि ताकि उनका घोड़ा एक अच्छी चैन की नींद ले ले। फिर सोने से पहले भगवान से प्रार्थना और उनका शुक्रिया करना। भाई जो हमारे बाबा लोग होते हैं, या फिर एक जनरली ये काम तो सबको करना चाहिए, जब भी आप सोने जाओ, सोने के थोड़े टाइम पहले अपने स्क्रीन को थोड़ा दूर रखो और वो जो टाइम है एक घंटे का लो, जो आपका खुद का टाइम हो, उससे आप देखेंगे आपके जीवन में बहुत प्रभाव पड़ा है और आप बहुत ही कह लीजिए कि आपके जीवन में एक अलग ही ऊर्जा आती है। क्या होता है कि जब आप रात में ग्रैटिट्यूड करते हो, शुक्रिया करते हो किसी भी चीज़ के लिए जो चीज़ आपको मिली है, तो भाई अब ऊपर वाले को देने के पहले भी वो आप और खुशी-खुशी देता है कि हाँ मैं और दूंगा तो मुझे और शुक्रिया मिलेगा, और तारीफ सुनने का मन किसे नहीं करता। आप ही अगर मान लो एक बच्चे वहां पे पांच छह बच्चे हैं, ठीक है, और आप जाकर के अगर उनको टॉफी दो, दो बच्चे हैं, एक को मान लो तो आपने टॉफी दी, एक को नहीं दिया, या मान लो एक और को दिया आपने, ठीक है, एक ने बहुत कहा कि भैया थैंक यू सो मच दीदी आप तो बहुत अच्छे हो, आपने मुझे टॉफी दी, और दूसरे ने कहा थैंक यू, बस मतलब थैंक यू भी नहीं बोला, लेके खा लिया। तो क्या होगा, आप अगली बार आपका मन किसको देने का करेगा? उसको जो आपको थैंक यू बोलेगा बार बार। यही चीज होती है भाई कि हम जो हमारी जो संस्कृति है वो हमें यही सिखाती है कि हमें देना सीखना चाहिए और ग्रैटिट्यूड होना चाहिए। भाई हमें जो चीज मिली है हम उसके लिए तहे दिल से ऊपर वाले का शुक्रिया करें, ठीक है। तो भाई ये तो थी मतलब मेरे हिसाब से उनकी दिनचर्या। अब आप अपनी दिनचर्या भी लिखिए। भाई यहाँ पे अब ncert थोड़ा सा पर्सनल जा रही है, तो ये मैं प्रश्न आप पर छोड़ रही हूँ, आप अपनी दिनचर्या क्या है आप इसी प्रोसेस में लिखिए। देखिए ये जैसे है ना सुबह दोपहर शाम रात चार पहर, इसको आप इस तरह से आप लिखेंगे ना आपको इजी होगा कोई भी चीज लिखने में, ठीक है, और सामने वाले को समझने में। अब आते हैं कहानी की रचना। इस कहानी की कौन-कौन सी बातें आपको पसंद आई, आपस में चर्चा कीजिए। तो भैया ये देखिए, ये कहानी आपको कैसी लगी, सबसे पहला प्रश्न तो ये है। अगर अच्छी लगी तो जरूर इसके पीछे कोई रीजन होगा, या नहीं अच्छी लगी होगी तो उसके पीछे भी कोई रीजन होगा। अच्छी लगने के पीछे क्या-क्या रीजन है उसको लिखिए, और नहीं अच्छी लगने के पीछे भी क्या-क्या रीजन हो सकता है वो आप उसको भी मेंशन कर सकते हैं, ठीक है। अब चलिए इस कहानी कौन-कौन सी बातें आपको पसंद आई, तो आइए भाई पसंद आने वाला पार्ट पहले लिख लेते हैं, ठीक है। सबसे पहला क्या है, बाबा भारती की उदारता। भाई यहाँ पे बहुत जरूरी है बाबा भारती की जो उदारता है, मुझे ये बहुत पसंद आई। ये तो तीन पॉइंट जो मुझे पसंद आए, आपको क्या पसंद आए आप इसको लिख सकते हैं। क्यों? क्योंकि उनकी जो उदारता है और ये उनका जो त्याग की भावना है वो ऐसी है कि उन्होंने खुद को रखने के पहले समाज को रखा, इसलिए मेरे को ये पॉइंट बहुत अच्छा लगा। फिर खड़क सिंह का पश्चाताप और उसकी करुणा दृष्टि।
क्या क्या जो जो हमारा डाकू डाकू था खड़क सिंह, उसको भी पश्चाताप हो गया, क्योंकि अब पश्चाताप के आँसू थे ना और ग्लानि के आँसू थे, और उसकी करुणा दृष्टि, जो उसकी करुण दृष्टि थी कि उन्होंने घोड़े को वापस कर दिया, ये उसकी करुण दृष्टि थी और ये उनका पॉजिटिव साइड था। डाकू था तो क्या हुआ, उसने जो है उसको पश्चाताप हुआ था, उसको अपनी गलती का एहसास हुआ था और उन्होंने उस गलती को सुधार भी दिया था। यकीन मानिए दुनिया में कोई भी गलती करने के बाद अगर आप उसका पश्चाताप करके उसकी गलती को दिल से मानते हो तो इससे बड़ा सुकून कहीं नहीं है। कोई भी गलती हो, देखो बच्चों आप लोग गलती करोगे, ठीक है, और जब तक गलती नहीं करोगे आपको ये नहीं पता चलेगा कि क्या सही है और क्या गलत। तो गलती करना बुरी बात नहीं है, लेकिन गलती करके उसको ना मानना ये गलत है। तो भाई मैं नहीं चाहती कि Magnet Brains का कोई भी स्टूडेंट ऐसा हो जो गलती करे और उसको माने ना। गलती सबसे होती है, हमसे होती है, आपसे होती है, पीपीटी में हो सकती है, हो सकता है कभी पढ़ाने में हो जाए, या हो सकता है आपको समझने में हो जाए, बहुत तरीके से गलती होती है। लेकिन इसका ये मतलब बिल्कुल ही नहीं कि सामने वाला इंसान गलत हो या फिर सही हो, हम एक पर्सपेक्टिव बनाए, नहीं, जो गलत है सो गलत है, जो अच्छा है सो अच्छा है, ठीक है। फिर क्या है, बाबा भारती का समाज के प्रति चिंतन और परोपकार। भाई मुझे ये पॉइंट सच में मुझे बहुत अच्छा लगा कि भाई बाबा भारती जो है वो समाज के बारे में सोच रहे हैं, और ये बात देखिए कितनी, कह सकते हैं कि कितनी सच है, वास्तविकता है। हम लोग बहुत सारे न्यूज़ देखते हैं, ठीक है, न्यूज़ देखते वक्त क्या होता है, हमें बहुत सारे किस्से पता चलते हैं कि ऐसा भी होता है वैसा भी होता है। मैं अभी एक आपको छोटा सा उदाहरण देती हूँ, हालांकि बोलना नहीं चाहिए लेकिन फिर भी मैं आपको जस्ट समझाने के लिए बोलती हूँ। कई अभी आपको अगर याद हो तो काफी थोड़ा टाइम पहले दिल्ली में एक लड़की के साथ अभद्रता हुई थी, ठीक है। उस पे जो भी कांड, जो भी किस्से जिस तरह से न्यूज में हाईलाइट होके उसको मसालेदार तरीके से प्रस्तुत कर रहा जा रहा था, क्या वो उचित था? आपको पता है मेरे जो पास में मेरे बच्चे थे स्टूडेंट्स, वो मुझसे आके पूछ रहे थे क्लास टू थ्री के कि मैम ऐसा भी होता है क्या, हम रॉड से कुछ ऐसा भी कर सकते हैं? तो आप समझिए वो जो न्यूज जिस तरह से हाईलाइट हुई थी, वो जो हमारे जो भी रिपोर्टर्स थे, क्या वो ये भूल गए थे कि उस तरह की खबर या आज भी जिस तरह की खबरें हर के लिए उपलब्ध हैं, क्या ये उचित है कि छोटे बच्चे को जिसके दिमाग में कुछ भी नहीं है ये सब चीजें उसके दिमाग में बैठे? भाई ये बहुत ही सोचनीय और चिंतनीय विषय है कि आज की जो हमारी मीडिया है वो किस तरीके से चीजों को प्रस्तुत कर रही है, क्योंकि बहुत सारे अब भाई घोड़ा चुराने का एक तो भाई ये हो जाएगा कि उन्होंने ऐसा घोड़ा चुराया तो अब क्या होगा, लोग भरोसा करना बंद कर देंगे। अब स्टोरी से जरा कनेक्ट करते हैं इस चीज को।
लोगों ने भरोसा करना बंद कर दिया कि भाई मैं तो गरीबों की मदद नहीं करूंगा, गरीबों की मदद करूंगा क्या पता वो मेरा घोड़ा चुरा ले। या फिर ऐसा हो सकता है चोर के दिमाग, चोर भी तो भाई वो वीडियो देख रहा है, उसके दिमाग में तो ये आइडिया आ सकता है, हाँ यार मैं इस मानवता का फायदा उठा सकता हूं और फायदा उठा करके ऐसे घोड़े को चुरा सकता हूं। ठीक है, तो यहाँ पे ये दोनों पॉइंट ही खतरनाक है, इसीलिए बहुत जरूरी है हमारे जो मीडिया है उसको ये दिखाना कि कितना किसको और क्या दिखाना चाहिए। तो इस तरह की बहुत सारी चीजें हैं और इसी चीज से हमारे जो बाबा भारती हैं वो डरते थे और आज ये चीजें बहुत खुलेआम हो रही हैं जो कि कहीं ना कहीं गलत है। हमें ये जरूर ध्यान देना चाहिए कि समाज की कौन सी श्रेणी उस चीज को देख रही है। ठीक है, तो भाई ये थे मेरे तीन पॉइंट, आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो। और भाई अब बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्न की ओर। ये वीडियो हो सकता है देखिए लेंदी जा रहा है, बट ठीक है क्योंकि ये प्रश्न उत्तर है, प्रश्न उत्तर के साथ साथ आप कहीं ना कहीं पूरे पाठ को भी समझते चल रहे हैं, इसलिए ये थोड़ा लंबा जा रहा है, पर ठीक है आप समझिएगा। कोई भी कहानी पाठकों को तभी पसंद आती है जब उसे अच्छी तरह से लिखा गया हो। लेखक कहानी को अच्छी तरह से लिखने के लिए अनेक बातों का ध्यान रखते हैं, जैसे शब्द, वाक्य, संवाद आदि। इस कहानी में आए संवादों को विषय में अपने विचार लिखें। भाई देखिए क्या होता है, अगर मान लीजिए ये नाटक मैं कर रही हूँ, ठीक है, ये मैं प्ले कर रही हूँ, तो यहाँ पे मैं प्रस्तुत कर सकती हूँ कि मतलब यहाँ पे बाबा भारती डरे हुए हैं खड़क सिंह एटीट्यूड में कि मैंने तुम्हारा घोड़ा चुरा लिया है, ठीक है, ये ऐसे दिखा सकते हैं एक्सप्रेशन के थ्रू, फेशियल एक्सप्रेशन होता है, बॉडी लैंग्वेज होता है। लेकिन अब लेखनी के द्वारा भाई जब एक रीडर होता है ना, तो वो ऐसे पढ़ता है कि वो जो चीजें लिखी हैं वो उसके दिमाग में उसकी पिक्चर्स चल रही हैं, ठीक है। तो जो हमारा लेखक है, जो हम उसको लिखता है, राइटर होता है, वो वैसे ही होना चाहिए कि वो सामने वाले के दिमाग में पूरे चलचित्र चला दे, ठीक है। ये बहुत बड़ी कला होती है जो सबके पास नहीं होती है। क्या होता है मैं आपको बता रही हूँ, कुछ लोग होते हैं जो देख करके चीजों को जल्दी समझ लेते हैं, देख के सुन के। कुछ के जो ये कान वाले जो पार्ट है ना वो जल्दी एक्टिव होते हैं। जो कोई चीज कहते हैं ना कि हमें चीजें याद नहीं होती, हम सुन के तुरंत समझ लेते हैं, है ना, जो यहाँ पे वीडियोस देख रहे हैं। और कुछ ऐसे भी बच्चे हैं जिनको पढ़ के चीजें जल्दी समझ आती, जिनके लिए हमारे पास डिस्क्रिप्शन में E-Notes एंड E-books हैं, आप वहां से ले सकते हो अगर आप ऐसे बच्चे हो जो कि जिनको पढ़ के चीजें जल्दी समझ आती है, ठीक है। तो ये दोनों तरह के अलग-अलग होते हैं। अब ध्यान दीजिएगा, जो बोलने में अच्छा होगा वो सुनने वाला होगा और जो लिखने में अच्छा होगा वो पढ़ने वाला होगा, ठीक है। ये दोनों जो पढ़ेगा, जो पढ़ेगा वो लिखेगा और जो सुनेगा वो बोलेगा, ठीक है। ये दो अलग-अलग चीज होती है। तो यहाँ पे भी कहानी को अच्छा बनाने के लिए लेखक ने किन किन बातों का प्रयोग किया है, किस किस तरीके से उन्होंने कहानी लिखी है जो पढ़ने में मजा आया। भाई मुझे तो कहानी पढ़ के सच में मजा आया, आप अपने राय हमें दे सकते हैं।
तो जल्दी से देखते हैं वो सारी क्या क्या बातें थी। तो ये तो थी भाई मेरी कुछ बातें। पहला क्या है, संवादों ने पात्रों की भावनाएं और सोच को साफ साफ दिखाया है। यहाँ पे देखिए जो हमारे जो हमारे जो संवाद है, जो पात्र, कौन कौन से तीन पात्र हैं पूरे में, आपको मैंने बताया था स्टार्टिंग में। पहला डाकू खड़क सिंह, दूसरा बाबा भारती और तीसरा बेचारा हमारा इनोसेंट सा बिना डायलॉग के जो हीरो बना हुआ था वो कौन, हमारा घोड़ा सुल्तान। ठीक है, तो यहाँ पे तीनों जो पात्र हैं उनके भावनाओं को बहुत सोच समझ के साफ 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 क्या किया है, साफ साफ दिखाया गया है। कहाँ पे, पूरे जो भी लिखा है लेख में। ठीक है, ये पॉइंट मुझे लगता है क्लियर होगा। अच्छा, घोड़े को कैसे दिखाया गया है, अगर आपको याद हो जब बाबा भारती के वो कदमों की आहट सुनता है वो अंदर से खिनखिनाने लगता है, हिनहिनाता है, होता है ना, खिल जाता है, अंदर से हिनहिनाता है, मतलब कि घोड़े को भी अपने मालिक के कदमों का एहसास था और वो प्रसन्न हो उठता है, मतलब घोड़े को भी उन्होंने दिखा दिया अंत में। ठीक है, उनसे भी डायलॉग बुलवा लिया। बाकी नेक्स्ट पॉइंट है, बाबा भारती को गहरी लगन और खड़क सिंह की, की हैरानी, इन सबने कहानी को जीवंत बना दिया। क्या क्या, बाबा भारती की जो गहरी लगन, कैसी लगन, पहले घोड़े के प्रति समर्पण, जैसे उसका प्रेम करना, माँ के भांति उसका ख्याल रखना, वो था। फिर जैसे ही उसको पता चला कि खड़क सिंह घोड़े को चुरा लेगा, उसके बाद का जो उसका ये लगन थी, गहरी लगन, वहां पे कैसे आई, उसकी रक्षा करने की। फिर क्या हुआ, उसके बाद भी जो है पूरी कहानी में अंत तक उनकी गहरी लगन थी घोड़े के प्रति, मतलब पूरी मेहनत करते थे वो घोड़े के लिए। ठीक है, वो चाहते थे नहीं जाए नहीं जाए नहीं जाए, लेकिन जब चला गया तो उस टाइम पे उनको खुद से ज्यादा पहले किसकी जरूरत पड़ गई, उनको समाज की चिंता थी। और खड़क सिंह की हैरानी, खड़क सिंह हैरानी कैसे, जब वो वहां पे वो बोला कि ठीक है अब घोड़ा तुम्हारा हुआ पर ये घटना किसी को मत बताना, खड़क सिंह हैरान हो गया कि भाई ये क्या बोल दिया मुझे, मतलब खड़क सिंह को एक्सपेक्टेड था कि वो बोलेगा नहीं प्लीज इस घोड़े को मत ले जाओ, ये मेरे प्राण से प्रिय है, लेकिन उन्होंने ऐसा कुछ नहीं बोला। उन्होंने क्या बोला, ठीक है घोड़ा तुम्हारा हुआ, बस मैं तुमसे इतनी विनती करता हूं कि ये चर्चा, ये घटना की चर्चा किसी से भी मत करना, इससे समाज में क्या होगी, मानवता और गरीबों के प्रति विश्वास खत्म हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे हैरानी, इन सब ने कहानी को जीवंत बना दिया। मतलब ऐसा लग रहा था ना पढ़ के कि ये घटना सच में चल रही है, जीवंत है, वैसा रियलिस्टिक को हम कहते हैं हिंदी में जीवंत। संवाद नाटक स्वरूप में था जिससे पाठकों का ध्यान आकर्षित किया। भाई देखिए जो हमारा ये जो संवाद था वो पूरी तरह से कैसा था, वो संवाद मतलब जो ये कहानी थी वो संवाद के रूप में थी। ऑल्दो ये थी कहानी, नाटक नहीं था। क्यों? क्योंकि नाटक में हर कैरेक्टर होता और कैरेक्टर का डायलॉग होता, लेकिन ये वैसा नहीं है, ये लिखा कहानी की तरह से गया है, लेकिन इसको पढ़ने वाले को ये समझ में आ जाता है कब खड़क सिंह बोल रहे हैं और कब हमारे बाबा भारती बोल रहे हैं। ठीक है, जैसे और फिर क्या है लास्ट पॉइंट, शब्द चयन एवं प्रस्तुतिकरण बेहद सराहनीय था। भाई मेरे को तो ये बहुत ही मजा आया था।
मैं बार बार ये लाइन पे पता नहीं क्यों मेरी गाड़ी अटक गई है, मुझे पसंद आया क्योंकि जो शब्दों का चयन किया है और जो इन्होंने प्रस्तुत किया है, अगर आपको याद हो कि बाबा भारती के पास खड़क सिंह आए, नमस्ते करते हैं, फिर उसके बाद वो खड़क सिंह बोलते कहो कैसे आना हुआ, बस आपके घोड़े की ख्याति खींच, ऐसे करके उनकी जो कन्वर्सेशन है वो कन्वर्सेशन को कितना प्यार से दिखाया है। हालांकि वो डायलॉग नहीं लिखा है वहां पे कब खड़क सिंह बोल रहा है कब बाबा भारती बोल रहे हैं, वो पढ़ने वाले को खुद ही समझ में आ रहा है। तो जो शब्दों का चयन हुआ है और प्रस्तुतिकरण, प्रस्तुतिकरण मतलब प्रेजेंटेशन, ठीक है, जिसकी बात मैं शुरू से कर रही हूँ कि आंसर का प्रस्तुतिकरण अच्छा होना चाहिए, ठीक है, तो वो दोनों चीजें उन्होंने बहुत अच्छी की और मैं इसको बहुत अप्रिशिएट करती हूँ। जैसे भाई अब एक छोटी सी लाइन का एक उदाहरण ले लेती हूँ। बाबा ने घोड़ा देखा, बाबा ने घोड़ा दिखाया घमंड से, खड़क सिंह ने घोड़ा देखा आश्चर्य से। कितनी प्यारी बातें दोनों ने, मतलब दोनों के वाक्यों में खड़क सिंह और बाबा भारती के, हमारे दिमाग में दोनों के एक कैरेक्टर चल रहा है। बाबा भारती ने बहुत ही घमंड से दिखाया घोड़े को और बहुत ही आश्चर्य से खड़क सिंह ने देखा। फिर जो लास्ट वाली लाइन थी कि दोनों आंसुओं का मेल हो गया उस भूमि पर, पश्चाताप के और खुशी के आंसू का जो मेल होता है, वो सब चीजें मुझे बहुत पसंद आई। तो भाई अब आपको और क्या-क्या पॉइंट है जो पसंद आया उसको जरूर आप लिख सकते हैं। अब आते हैं नेक्स्ट पे, मुहावरे कहानी से। आइए, हाँ भाई कहानियों में बहुत मुहावरे का प्रयोग हुआ था, मैंने आपको बीच-बीच में पढ़ाया भी था। अब देखते हैं वो कौन-कौन से मुहावरे हैं। <clears throat> कहानी से चुनकर कुछ मुहावरे नीचे दिए गए हैं। कौन-कौन से दिए हैं? पहला लट्टू होना, दूसरा हृदय पर सांप लोटना, तीसरा फूले ना समाना, ठीक है, मुंह तोड़ लेना, मुंह मोड़ लेना, सॉरी भाई मुंह तोड़ जवाब देना होता है वो भी एक होता है, लेकिन यहाँ पे क्या है मुंह मोड़ लेना। फिर पांचवा मुख खिल जाना, फिर छठा क्या न्योछावर कर देना। भाई ये कुछ मुहावरे हैं जो हम लोग आम मुहावरे क्या होते हैं कि जब हम आम बोलचाल की भाषा में कोई भी चीज बोलते हैं पर उसको अलग तरीके से कहते हैं, जो जिसका एक्चुअली में उससे कोई मतलब कह लीजिए कि उसका संदर्भ नहीं होता है, लेकिन उसके पीछे भावना जो होती है वो वैसी होती है। अब जैसे मान लीजिए हृदय पर सांप लोटना, भाई रियल में नहीं होता है कि हमारे हृदय पर सांप लोट गया, वाह हाय हाय, ऐसा नहीं होता। वहां पे उसका एक मीनिंग है, उसका मीनिंग का मतलब है हम ये कब प्रयोग करते हैं इसका, जब हम देखते हैं कि हमें जलन होती है, ऐसी भावना वैसे, ठीक है। तो आइए जल्दी से हम देखते हैं। और ख है इसका, अब इनका प्रयोग करते हुए अपने मन से नए वाक्य बनाइए। तो भाई ऐसे वाक्य देख लेते हैं, मुहावरे देख लेते हैं और इसके अर्थ लिखने के साथ साथ हम इस पे वाक्य भी बनाते हैं।
चलिए, पहला है लट्टू होना, ठीक है। लट्टू पड़ोसन दीवानी हो गई, तो यहाँ पे ये लट्टू होना जो है, लट्टू होना मतलब लट्टू कैसे घूमता है ना एक ही जगह पे, वैसे यहाँ पे अब पता है चीजों को इमेजिन करो। मुहावरे याद करने का सबसे अच्छा तरीका है इमेजिन करो। लट्टू घूम रहा है, सोचो इंसान घूम रहा है, ठीक है। मतलब क्या है, किसी चीज या व्यक्ति पर बहुत अत्यधिक मोहित हो जाना। वहां पे जो पॉइंट होता है लट्टू का नीचे वाला, वो उसी पे घूमता है ना, घूमता रहता है, घूमता रहता है। उसी प्रकार जब इमेजिन करो एक इंसान एक पॉइंट पे एक चीज बहुत अच्छी लगी, उसके आगे पीछे आगे पीछे आगे पीछे घूम रहा है, ठीक है, लट्टू हो जाना। अब इसका वाक्य क्या है, जब वह नई गाड़ी को देखा तो उस पर ऐसा लट्टू हो गया कि उसे तुरंत खरीदने का मन बना लिया। ये तो थे भाई एक वाक्य, अब आप कई तरह से बना सकते हो, ठीक है। लट्टू होना मतलब समझ गए, किसी चीज पर अत्यधिक मोहित हो जाना कि भाई मैं तो बस उसका हो गया, ठीक है। नेक्स्ट दूसरा है हृदय पर सांप लोटना। मैंने बताया क्या है, ईर्ष्या या जलन होना। इसमें वाक्य क्या बना है, जब श्याम ने सुना कि रमेश को प्रमोशन मिल गया तो उसके हृदय पर सांप लौट गया। भाई सांप लौट गया मतलब आप ऐसे इमेजिन करो लेटे हो और आपके ऊपर से सांप चला गया, आप हड़बड़ा के उठ गए, ये क्या हो गया, ऐसा होता है ना, वैसी चीज। ऐसे इमेजिन करो, मुहावरे का सबसे मजेदार किस्सा होता है कि इमेजिन करो और उसको मतलब ऐसे एक इमेज बना दो, कोई बैठा है उसके ऊपर से सांप, ऐसे हृदय है, हार्ट ऐसे, चलो रेडी पेन है, चलो ये हार्ट हो गया और इसके ऊपर से सांप हमारा रेंग गया, बाप रे हृदय से सांप रेंगना, ठीक है, मतलब ईर्ष्या होना, ठीक है, इन शॉर्ट ईर्ष्या होना, जलन होना। अधिकतर आजकल होता है ना, हम एक दूसरे की चीजों को देख करके हमारे हृदय पर सांप लौट जाता है। और ये हृदय पर सांप किसके लौटा लो, लोटा था? खड़क सिंह के। किसको देख के? घोड़े को देख के, जो कि बाबा भारती के पास था। फिर है फूले ना समाना। भाई फूले ना समाना, क्या ये मोटापे वाले फूलने की बात हो रही है? फूले ना समाना का मतलब है अत्यधिक खुशी से भर जाना। फूल गए, किस चीज से फूल गया इंसान? खुशी से। मतलब ऐसा समझ लो कि कोई इंसान और मोटा होता जा रहा है, मोटा होता जा रहा है, क्यों? क्योंकि खुशी से, खुशी से फूल रहा है, ठीक है, ऐसा समझ लो। तो खुशी से, खुशी से भर जाना, अधिक खुशी से भर जाना, मतलब इस तरीके से बहुत ही किसी चीज पे बहुत ही ज्यादा खुश हो जाना, अरे वाह ये क्या हो गया, वैसे इसके लिए यूज होता है फूले ना समाना, ठीक है। अब यहाँ पे क्या, अपनी बेटी के पहले स्थान प्राप्त करने की खबर सुनकर वे खुशी से फूले न समाये। भाई वहां पे अपने बेटी उनकी टॉप कर गई, इसलिए वो बहुत ही खुश हो गए और वो फूले नहीं समा रहे। और आपको भी टॉप करना है, आपको भी अच्छे करना है, क्योंकि भाई आपको पढ़ाई का टेंशन नहीं लेना है, क्योंकि Magnet Brains यहाँ पे अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो जरूर लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, मुंह मोड़ लेना। क्या ये ऐसे मुंह मोड़ लेना है या इधर मोड़ लेना है? नहीं भाई, मुंह मोड़ लेना को ऐसे इमेजिन करिए, मुंह मोड़ लेना इसका मतलब मैं तुमको देख ही नहीं रहा, किसी से दूरी बना लेना या संबंध तोड़ लेना। मैं ऐसे आपसे बात कर रही हूँ, बात करते मैंने मुंह मोड़ लिया, मतलब मैंने आपसे अपने संबंध ही तोड़ दिया, एक कनेक्शन टूट गया ना, उसको कहते हैं मुंह मोड़ लेना, ठीक है।
वाक्य क्या बना है? जब उसे अपनी दोस्त की धोखेबाजी, भाई धोखा मिल गया, जब उसे अपने दोस्त की धोखेबाजी का पता चला तो उसने उससे हमेशा के लिए मुंह मोड़ लिया। इसने मुझे धोखा दिया है, मैं इसके साथ नहीं बात करूंगा, मैं इससे मुंह मोड़ लिया, मतलब मैंने उसको इग्नोर कर दिया, मैंने उससे अपने सारे रिश्ते नाते तोड़ दिए, ठीक। फिर है मुख खिल जाना। भाई देखिए मुंह पे बहुत सारे हैं, मुख खिल जाना, मुख खिल जाना मतलब मुख मुरझाया हुआ है, मुख खिल गया है, ठीक है। यहाँ पे बहुत प्रसन्न हो जाना, ठीक है। देखिए फूले नहीं समाना भी था, लेकिन उसमें क्या अत्यधिक खुशी से भर जाना। हाँ मतलब हम बहुत अपने हर हर एक्सप्रेशन से एकदम खुशी खुशी दिखा रहे हैं, ये ताली बजा रहे हैं, कूद रहे हैं, ये हो गया फूले न समाना, जब वहाँ पूरी बॉडी यूज हो रही है। उसी प्रकार एक और है मुख खिल जाना, मतलब चेहरा खिल उठा है, चेहरे पे बड़ी सी स्माइल आ गई है, आईज ओपन हो गई, मतलब एक वैसा, ठीक है, मतलब बहुत प्रसन्न हो जाना, ठीक है। अब इसका वाक्य क्या है? जैसे ही उसे अच्छे परिणाम की खबर मिली उसका मुख खिल गया। भाई यहाँ पे उसका मुख खिल गया। आप किसी को देखते हो, मान लो अगर आपको कोई गिफ्ट चाहिए और वो गिफ्ट आपको मिल गई तो आप के मुंह मुंह क्या होता है, मुंह खिल उठता है, ठीक है। आपको कोई टॉपिक नहीं समझ में आ रहा है और आपने कोई वीडियो देख लिया और आपको अच्छा समझ में आ गया, फिर आपका मुंह खिल उठता है। छोटी छोटी बातों पे हमारा मुंह खिल उठता है, ठीक है। और फूले नहीं समाना भी आपको क्लियर हो गया होगा। चलो आगे बढ़ते हैं। फिर है न्योछावर कर देना। न्योछावर कर देना मतलब मेरे अपने सब चीज मैंने उसको दे दिया, किसी पर सब कुछ लुटा देना या बलिदान कर देना। भाई ठीक है, मेरे पास जो भी चीज है मैंने वो आप पर न्योछावर कर दिया, मैंने वो आपको दे दिया। अपने बच्चों के भविष्य के लिए वह अपनी सारी संपत्ति न्योछावर करने को तैयार था। भाई ये तो भाई हमारे हर माता पिता होते हैं, वो अपनी खुशी का त्याग करके अपने बच्चों के भविष्य के लिए पूरे जीवन न्योछावर कर देते हैं, होता है ना, न्योछावर वहां से है, ठीक है। अब आते हैं बड़े आगे बढ़ते हैं, कैसे कैसे पात्र। भाई कैसे कैसे पात्र के तीन ही पात्र थे, देखते हैं ncert पूछ क्या रहा है। इस कहानी में तीन मुख्य पात्र हैं। हाँ हमने तो ये कहानी जब हम शुरू कर रहे थे तभी हमने आपको बता दिया था तीन पात्र हैं, बाबा भारती, डाकू खड़क सिंह और सुल्तान घोड़ा, ठीक है। इनके गुणों को बताने वाले शब्द से दिए गए शब्द चित्र को पूरा कीजिए। भाई देखिए बाबा भारती के लिए लिखा हुआ है दयालु, ठीक है। अब इससे मिलता जुलता आपको जो भी शब्द आपको लगता है आप उनकी विशेषताओं को लिखे जो गुण को बताए। और डाकू के लिए क्या यूज किया गया है, बाहुबली। फिर सुल्तान घोड़ा के लिए क्या किया गया, सुंदर। ओहो चलो अब भाई ये थे बाबा भारती के लिए क्या क्या गुणों का प्रयोग किया गया है, आप ऐसे शब्दों का यूज कर सकते हैं।
वैसे ही खड़क सिंह के लिए और सुल्तान के लिए। तो भाई बाबा भारती के लिए मेरे हिसाब से उदार का था, ठीक है, धर्मात्मा थे। क्यों बाबा थे वो भाई, वो धार्मिक कार्यों में व्यस्त रहते थे तो वो धर्मात्मा थे। त्यागी थे, त्यागी क्यों? उन्होंने अपने घोड़े को अपने के लिए अपने संपूर्ण सुख को उन्होंने त्याग कर दिया था, एक मंदिर में रहते थे, ठीक। फिर संवेदनशील थे, मतलब अपनी भावनाओं पर नियंत्रण करना वो जानते थे। जब उनका घोड़ा उनसे अलग हुआ था तो हैं भैं भैं करके वो फालतू की तरह रो नहीं रहे थे, वो अपनी संवेदनाओं को अपने अंदर बांध के रखे थे, ना ही वो रोए ना ही वो गुस्सा किए। हाँ, अपनी बात को प्रस्तुति भी बहुत अच्छे से किया था, उनका प्रस्तुतिकरण बहुत अच्छा था, ठीक है। यहाँ पे भाई मेरे को ऐसे पॉइंट्स लगे इसलिए मैंने लिखा है। अब आप फ्री हो, आप लिख सकते हो बाबा भारती के बारे में आप क्या सोचते हो, जल्दी से बताइए कमेंट सेक्शन में। डाकू खड़क सिंह, उनके क्या क्या गुण थे? बलशाली था भाई, बहुत हिम्मत वाला था, और लिखा है बुक में सुदर्शन जी ने प्रभावशाली था भाई उनके लिए। मतलब मैंने आपको बताया था ना कि खड़क सिंह के खड़कने से खड़कनी है खिड़कियां, ये पता है उनके जो इलाका था ना उससे दूर दूर तक ये बात फैली हुई थी कि बेटा सो जाओ नहीं तो डाकू खड़क सिंह आ जाएगा। मतलब बहुत उनका प्रभाव था पूरे एरिया में। मैंने आपको बताया था स्टो, स्टोरी में लिखा था, कहानी में सुदर्शन जी ने बहुत ही अच्छे से ये चीज मेंशन की थी, प्रभावशाली थे वो। और अब आप बताइए उसका उनको साथ क्या हुआ था? पछताया हुआ भी था भाई, जो हमारा डाकू था। अभी तक तो अच्छा चल रहा था और एकदम डाकू वाले कैरेक्टर चल रहे थे, अब क्या आ गया? वो पछताया हुआ था, उनको अपनी गलती का पछतावा होता था, उनको कह सकते हैं कि उनको अपनी गलती का रिग्रेट हुआ था। और इसका क्या मतलब था? पछतावा हुआ मतलब वो, वो कैसे थे? वो कैसे थे? वो मानवीय गुणों गुणों के से संपूर्ण थे। ऑल्दो उनका काम भले डाकू वाला था, लेकिन कहीं ना कहीं उनके हृदय के अंदर आज भी मानवता जीवित थी। और क्या थे वो? भावुक थे। भावुक क्यों थे? वो भावनाओं में बह गए। जो हमारे बाबा भारती ने बोला उनकी भावनाओं में वो बह गए, ठीक है। फिर है सुल्तान घोड़ा का चरित्र, जल्दी से उनके गुण लिखिए। एक तो सुंदर था लिखा हुआ था, फिर बलवान था भाई, उनका घोड़ा बहुत बलवान था। फिर चालक, चालाक था, देखो सॉरी चालक बोल रही हूँ, सॉरी इट्स ओके, चालाक, चालाक था मतलब वो चीजों को जानता था कि घोड़े के अंदर देखिए चालाकी बहुत जरूरी होती है। क्यों? क्योंकि जो घोड़ा होता है उसको कहा जाता है कि जैसे कोई भी आपदा आने वाली होती है ना, कोई भी हमारे कह लीजिए कि जैसे आपने अगर केदारनाथ मूवी भी देखा हो तो उसमें भी उनका घोड़े को पहले ही अनुभूति हो जाती है कि भाई कुछ ना कुछ विपदा आने वाली होती है। वैसे ही जो बाबा का ये जो बाबा भारती का जो घोड़ा था वो बहुत चालाक भी था, मतलब वो हर चीजों को जब वो अंदर आए थे, अंदर उसको रखा गया तो शांति से था, पहले ही घर जाते के साथ हिनहिनाने नहीं लगा। जैसे ही देखा कि बाबा भारती के कदमों की आवाज आई वो तब हिनहिनाना शुरू किया। यहाँ पे वो चालाक भी था और प्रिय था। किसका प्रिय था भाई? वो दोनों का ही प्रिय था। पहले तो बाबा भारती का अत्यधिक प्रिय था और जो हमारे खड़क सिंह थे, डाकू खड़क सिंह, उनका भी वो प्रिय हो चुका था, तभी तो वो उसको चुराने के लिए आए। उन्होंने कहा था ना कि जो वस्तु डाकू को पसंद आ जाती है, वो उसको उससे छीन लेते हैं। तो प्रिय तो भाई दोनों का था, फिर वफादार था, ठीक है। वफादार था, क्यों था? क्योंकि वो अपने मालिक को बहुत अच्छे से पहचानता था और उनके हर चीजों पे कह लीजिए उनको उसको ज्ञात था कि कब मालिक के आने का समय है और कब क्या चीजें हैं, ठीक है। तो भाई ये तो थे मेरे तो कुछ पॉइंट्स। अगर आपको अगर आपको इससे भी अच्छे कोई पॉइंट्स ऐसे लग रहे हैं, कुछ ऐसा मैंने मिस किया है या फिर कुछ ऐसा आपको लग रहा है कि और भी कुछ चीजें हो सकती है, तो उसको जरूर कमेंट सेक्शन में आप डाल सकते हैं। अगर कोई भी डाउट हो या फिर अगर आप हमसे टच बनाना चाहते हो तो आप हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे आप हमसे जुड़ सकते हो। ये वीडियो को लाइक करना अगर आपको सब कुछ समझ आ रहा है, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि Magnet Brains आपके लिए लाया है हाई क्वालिटी एजुकेशन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, वो भी किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्व तक इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स के लिए एंड सिक्स से लेकर के ट्वेल्व तक हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए। फिर आप चाहे CBSE बोर्ड से हो या फिर UP board, MP board, Rajasthan board, Delhi board या फिर बिहार बोर्ड से हो, तो भाई बिल्कुल भी टेंशन मत लेना। आपके बहुत सारे जो समस्याएं हैं, प्रॉब्लम्स हैं, उसको Magnet Brains की पूरी टीम बहुत ही सिस्टमैटिक तरीके से आप लोगों के लिए लेके आई है। आप हमारे यूट्यूब चैनल पे जा सकते हैं या फिर अपने मोबाइल एप्लीकेशन में भी आप Magnet Brains को डाउनलोड कर सकते हैं, और नहीं तो हमारी वेबसाइट है, आप उसको भी बहुत ईजिली एक्सेस कर सकते हैं। तो भाई कहीं से भी आपको ज्ञान चाहिए, ज्ञान देने के लिए Magnet Brains हमेशा आपके लिए खड़ा है। और हम आपके साथ ज्ञान देने के साथ साथ हम आपके स्किल्स को भी अपलिफ्ट करते हैं, जैसे वैदिक मैथ्स हो गया या फिर स्पोकन इंग्लिश हो गया। तो बिल्कुल भी आप टेंशन मत लीजिए, आपकी जो पढ़ाई की जर्नी है वो पूरी तरह से हमारे पास सुरक्षित है। अगर आपको E-book या फिर E-Notes चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप ओपन कर ले, गो थ्रू कर ले। तो भाई चलते हैं, अब हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में एक नए पार्ट के साथ। लेकिन तब तक के लिए कोई भी डाउट हो, कोई भी प्रॉब्लम हो हिंदी से रिलेटेड, तो भाई आपकी आद्य अध्यापिका आपके तमाम हिंदी के प्रश्नों पर पूर्ण विराम लगाएंगी। बिल्कुल मत चिंता करिए। तब तक के लिए जय हिंद और जय हिंद की हिंदी।